हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है भाई Magnet Brains के शानदार यूट्यूब चैनल पर, जहां पर हम सभी लोग मिलकर आपको यानी हमारे प्यारे के ट्वेल्व के बच्चों को प्रोवाइड करते हैं 100% free of cost high quality education for K twelve, kindergarten से class 12, CBSE board English medium, all subjects के बढ़िया वाले लेक्चर्स आपको प्लेलिस्ट में अरेंज मिल जाएंगे क्लास वाइज और सब्जेक्ट वाइज। यही बात करते हैं हिंदी मीडियम के बच्चों की, तो हिंदी मीडियम के वो स्टूडेंट्स जो क्लास सिक्स से क्लास ट्वेल्व में किसी भी क्लास में है, UP board, MP board, Bihar board, Rajasthan board या दिल्ली बोर्ड, वो हमारे Magnet Brains Hindi medium YouTube channel पर जाकर उस पर पढ़ाई कर सकते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट। और नोट्स हमारे पास class six to twelve English medium and Hindi medium all subjects के पीडीएफ फॉर्मेट में एक्सपर्ट्स द्वारा बनाई गई नोट्स अवेलेबल है, वो आप डाउनलोड कर सकते हैं। This side Zeeshan your maths mentor, आप सभी का स्वागत करता हूं आज के सेशन में, जहां आज अपन एग्जाम्पल्स करने वाले हैं सॉल्व ऑफ chapter 6 यानी application of derivatives एओडी। भैया छह एग्जाम्पल्स हमें सॉल्व करना है। पहला ये रहा, एग्जाम्पल्स बेस्ड है बेटा rate of change of quantities. ये कॉन्सेप्ट है जो इस पूरे चैप्टर का सबसे पहला प्यारा सा कॉन्सेप्ट है, उस पर बेस्ड है। हम धीरे धीरे करके सारे एग्जाम्पल्स यानी छह के छह एग्जाम्पल्स अच्छे से सीख लेंगे, और जब पूरे छह के छह एग्जाम्पल्स हम सीख लेंगे ना, तो हम रेडी हो जाएंगे एक्सरसाइज पॉइंट वन करने के लिए, यानी सिक्स पॉइंट वन करने के लिए। ये हमारी मैथ्स की जो बुक नंबर वन है ना, बुक देखो मैथ्स की दो बुक्स है ना, दो पार्ट्स है ना, NCERT part one, NCERT part two. ये पूरे चैप्टर जो है खत्म होगा तो हमारी पार्ट वन यानी बुक पार्ट वन कंप्लीट हो जाएगी। आओ बच्चों शुरू करते हैं पहला वाला एग्जाम्पल। ये रहा पहला एग्जाम्पल बेटा, पढ़ो, इजी है यार। Find the rate of change of area. First thing, आपको किसका रेट ऑफ चेंज निकालना है? उन्होंने कहा find the rate of change of area, ठीक है ना, rate of change of area, ठीक है, rate of change of area of a circle. ध्यान से सुनना जी सर। तो अपन समझ गए डी बाई डी, सबसे पहले तो ये लिखा करो क्योंकि रेट ऑफ चेंज में आएगा डी बाई डी लिखो सबसे पहले, ठीक है। जिसका रेट ऑफ चेंज निकालना है एरिया का, तो एरिया का ए ऊपर लिखा जाएगा। मैं फिर बोल रहा हूं, जिसका रेट ऑफ चेंज निकालना है उसको ऊपर लिखो। किसके रिस्पेक्ट में निकालना है? Per second. What is the meaning of per second? Per second भाई मेरे सेकंड टाइम होता है, हमें टाइम के रिस्पेक्ट में निकालना है तो नीचे टी आएगा। ये सुनो बहुत गौर से, कई बार विद रिस्पेक्ट टू, ध्यान से सुनना, विद रिस्पेक्ट टू, रुक जा रुक जा रुक जा, find the radius of, find the rate of change of area of a circle per second with respect to its radius when r is equal to 5 centimeter. Okay okay okay, with respect to its radius दिया तो है यार, with respect to its radius हमें r नीचे रखना है और ये हमें वैल्यू निकालनी है।
विद रिस्पेक्ट टू जब नहीं दिया होगा तब हमें ढूंढना पड़ेगा। सिंपल सी बात है सर, हमें rate of change of area निकालना है with respect to radius, with respect to radius, ठीक है सर, ओके। हमें यह कैलकुलेट करना है किस पर बेटा, r is equal to 5 centimetre पर, तो इसको थोड़ा और दूर ले जाओ और r is equal to 5 centimetre बेटा ऐसा बनाएंगे ब्रैकेट, ठीक है, मैं फिर बता रहा हूं बेटा, ऐसा अपन ब्रैकेट बनाएंगे, अरे बन जा भाई, सीधा सीधा ब्रैकेट बन जाना, ठीक है सर, ये ब्रैकेट बनाएंगे और नीचे लिखेंगे r is equal to 5। बात समझ में आ रही है? हाँ सर बिल्कुल समझ में आ रही है। तो इसको अपन इरेज करते हैं सर, आगे चलते हैं, ठीक है, let us solve it further. तो sir ji D A by D R निकालेंगे पहले और फिर अपन r is equal to 5 रखेंगे। पहले r is equal to 5 का कोई काम नहीं है, पहले D A by D R निकालो। चलो सर निकाल लेंगे, कोई बड़ी बात थोड़ी ना है। तो ये अपन को निकालना है, इसको मैं थोड़ा छोटा कर देता हूं क्योंकि सबसे पहले आपको यही समझना पड़ेगा कि भाई साहब निकालना क्या है, what is to calculate. तो अपन लिख देते हैं फाइंड, टू फाइंड, कि भैया ये ढूंढना है हमें, ठीक है, टू फाइंड और भैया दो डॉट लगा दो, डन। तो ये अपन को ढूंढना है टू फाइंड, ठीक है सर, क्लियर है? हाँ सर। अब हमारे पास गिवन क्या है, दिया क्या गया है, ध्यान से सुनना, हमें दिया गया है r is equal to 5 centimetre. ध्यान से सुनो, कानों से तो सब सुनते हैं, तुम दिमाग और ध्यान से सुनो, ठीक है सर। अब यहां पर पहली चीज ए है क्या, आर क्या है, ये तो आपने लिखा ही नहीं, तो बेटा ये सबसे पहले लिख देना, let, let A be area of a circle, let A be area of a circle. क्या भैया, let A be area of a circle, ठीक है, ऑफ अ सर्किल, और R be radius of a circle, ठीक है, and R be radius of a circle. R को रेडियस मान लिया, radius of a circle, done. Yes sir, इसको हटाओ जरा, इसको हटाओ, ठीक है, ऑफ नहीं लिख रहा हूं मैं क्योंकि इसमें स्पेस ज्यादा जा रहा है, आप लिख लेना, ठीक है। Let R be the radius of a circle, A be the area of a circle. अरे भाई सभी इरेज हो गया यार, ठीक है भाई, इसको ऊपर कर दो, ठीक है, डन सर। चलो आगे बढ़ते हैं, चलो भाई इसकी बात करते हैं। Let A be the area, R be the radius, ठीक है, उफ, आगे बढ़ते हैं। सर एरिया का फॉर्मूला हमें पता है क्या? हाँ sir, area of a circle हमें पता है, एरिया इज इक्वल टू होता है पाई आर स्क्वायर, ठीक है। हमें किसके रिस्पेक्ट में करना है? आर के रिस्पेक्ट में करना है, मतलब मुझे ए के नीचे अपॉन में आर चाहिए। कैसे आएगा बेटा? डिफरेंशिएट करो। अरे भैया ए के पीछे अगर आपको डी लगाना है तो डी लगाने के लिए आपको डिफरेंशिएट करना पड़ेगा, तो अपन क्या लिखेंगे? डिफरेंशिएटिंग विद, जल्दी से लिखेंगे differentiating with respect to x, मत लिख देना, हमें ये पूरा का पूरा चाहिए। Write the find the rate of change of area with respect to its radius, यानी आर चाहिए तो विद रिस्पेक्ट टू आर यानी रेडियस। तो बेटा ए जो है और पाई आर स्क्वायर जो है इन दोनों के पीछे क्या लग जाएगा, डी बाय डी आर, क्योंकि आर के रिस्पेक्ट में लगा लगा रहे हैं अपन, डी बाय डी आर। इतनी बात सही है? हाँ सर बिल्कुल सही है, ठीक है। तो हमें D A by D R, D A by D R निकालना, ये हमारा आंसर आ रहा है, है ना, दिस इज आवर आंसर. ये हमारा आंसर देखो धीरे धीरे बनता जा रहा है, ठीक है। इसको सॉल्व करते हैं। तो इसको सॉल्व करने के लिए बेटा जो पाई है वो एक कांस्टेंट नंबर होता है, कोएफिशिएंट की शक्ल में ये पीछे आ जाएगा, पाई पीछे आ जाएगा, डी बाय डी आर भैया आर स्क्वायर का निकालना है। ध्यान से सुनो जी सर, अब ये जो है ना ये, हाँ सर ध्यान से सुनो, इसको सॉल्व करेंगे बेटा D by D R R square. अगर आपको याद हो भाई, डेरिवेटिव याद होना चाहिए कैसे निकालते हैं, डिफरेंशिएशन करना आना चाहिए। D by D x of x की पावर एन क्या होता है बेटा, याद करो सर, एन एक्स की पावर एन माइनस वन और फिर d by d x of x, है ना, ये होती है सर, क्लियर। एक्स का भी लास्ट में डी बाई डी एक्स होता है, ऑल्दो वो कट जाता बना जाएगा। ऐसे ही बच्चों डी बाई एक्स की जगह आर है, डी आर और आर की power n, for example r की पावर एन आ जाए तो एक्स, एक्स की जगह आर आर आ गया तो एन आर की पावर एन माइनस वन, फिर d by d r of r, ये हो जाएगा सर, है ना, सिंपल सी बात है भाई, आर के लिए काम कर रहे हैं तो ऐसा हो जाएगा सर। आर एन की जगह टू है भाई, यहां पर टू है, यहां पर टू है, तो यहां पर भी टू आ जाएगा। क्या आ जाएगा सर, टू, टू आर की पावर टू माइनस वन मतलब वन, और d r upon d r sir cut जाएगा तो टू आर आ जाएगा। क्या आ जाएगा बेटा, टू आर, तो इसकी जगह टू आर लिख देंगे, pi into two r into two r, और चाहो तो d r by d r भी लिख दो into d by d r, ताकि सामने वाला समझ जाए कि हाँ तुम्हें आता है, और फिर जाए तुम ऐसे कट करके दिखा देना। तो बेसिकली हमारा आंसर क्या आया, टू पाई आर. क्या आया दोस्त, टू पाई आर. यहां दिखा देंगे टू पाई आर, ठीक है। तो ये हमारा आंसर आ गया, लेकिन हमारा आंसर फाइनल नहीं आया अभी। ये क्यों नहीं आया सर, अभी बताता हूं भाई। हमारा D A by D R आ गया, चलो हमारा डी ए यानी area, rate of change of area with respect to r यानी radius, with respect to radius, ये आया है हमारा टू पाई आर. क्या आया दोस्त, टू पाई आर. इन्होंने ये टू पाई आर बोला, आंसर आ गया अपना टू पाई आर, लेकिन इन्होंने बेटा कितने रेडियस पे बोला ये भी तो हमें पता है। इन्होंने बोला r is equal to five centimetre, D A by D R नहीं, हमें D A by D R at r is equal to five निकालना है। तो सर हम क्या करेंगे, D A by D R at r is equal to five. Sir कैसे निकलेगा, सिंपल है भाई, सिंपल है, आर की जगह फाइव रख दो, टू पाई इंटू आर की जगह फाइव, फाइव टू टेन, आंसर आ गया टेन पाई। अब कई बच्चे यही आंसर छोड़ देंगे जबकि ये गलत हो जाएगा, ऐसा नहीं करना है।
इसको देखो, एरिया, एरिया की यूनिट क्या होगी बेटा? एरिया की यूनिट क्या होगी सर? एरिया की यूनिट होगी, ध्यान से सुन लो बेटा, एरिया की यूनिट अपनी जो होगी इट विल बी, अरे भाई छोटा हो जा थोड़ा, ठीक है। एरिया की जो यूनिट होगी वो होगी बेटा सेंटीमीटर में ना रेडियस, हाँ सर, तो सेंटीमीटर स्क्वायर होगी। और radius D R, area upon radius, तो रेडियस कितने है सर? रेडियस सेंटीमीटर में, तो सेंटीमीटर ये लिखना, और सेंटीमीटर से सेंटीमीटर कट मत कर देना, गड़बड़ हो जाएगी। मैं फिर बोल रहा हूं, सेंटीमीटर से सेंटीमीटर को काट वाट मत देना कि सर हम छोटा कर दे रहे हैं, ठीक है। तो ये हमारा पूरा सोल्यूशन है, आप देख सकते हो, दिस इज डन। जल्दी से देख लो, फिर चलते हैं हम एग्जाम्पल नंबर टू की तरफ, ठीक है, डन सर। तो एग्जाम्पल नंबर टू देखते हैं बेटा। बेटा मैं फिर बोल रहा हूं, सेंटीमीटर स्क्वायर और सेंटीमीटर को कट मत कर देना, ऐसे ही लिखना है आपको। इसका मतलब पता क्या होता है, इसका मीनिंग चलो आपको पढ़ के दिखा देता हूं। इसका मीनिंग ये है कि एक सेंटीमीटर रेडियस चेंज होगी तो उसके एरिया में टेन पाई सेंटीमीटर स्क्वायर का चेंज आएगा। दो सेंटीमीटर अगर रेडियस चेंज हुई तो ट्वेंटी पाई सेंटीमीटर स्क्वायर का उसका एरिया चेंज हो जाएगा। तीन सेंटीमीटर अगर रेडियस चेंज हुई तो एरिया तीस, थर्टी पाई सेंटीमीटर स्क्वायर में चेंज हो जाएगा। बात समझ में आ रही है? बात समझ में आ रही है? नहीं आ रही बात समझ में? आ गई ना? ठीक है सर, चलो आगे चलते हैं, मूविंग ऑन टू नेक्स्ट। ठीक है सर, इसको इरेज कर दूं? हाँ सर बिल्कुल इरेज कर दो। चलो ये रहा एग्जाम्पल नंबर टू। बेटा एग्जाम्पल नंबर टू कह रहा था वॉल्यूम ऑफ अ क्यूब। अरे भैया क्यूब की बात आ गई तो क्यूब तो बनाएंगे यार, हमें तो बहुत फेवरेट है हमारा ये ड्राइंग व्राइंग वाला सिस्टम है ना। क्यूब बहुत दिनों से बनाया भी नहीं है sir ji. Cube, all the edges are equal, all the sides are equal, edges बोल दो, साइड्स बोल दो, आपकी मर्जी है, ठीक है, डन सर। ये हो गया भैया हमारा प्यारा सा क्यूट सा क्यूब, ठीक है, ये क्यूब बना दिया अपन ने, this is a cube. Okay sir, अब ये क्यूब में होता क्या क्या है सर? सबसे पहले देखेंगे क्यूब में बेटा each side is denoted with the letter A, A या एक्स मान लेते हैं, ठीक है, एक्स। तो सर ये क्या है, ईच साइड इज एक्स, है ना, ये भी एक्स, एज बोलते हैं बेसिकली अपन इसको, क्या बोलते हैं, E D G E, edge. तो सर हाइट, ब्रेथ, लेंथ सब कुछ एज कहलाता है, सब इक्वल होते हैं सर, ठीक है। तो यहां तक अपन ने ये कह दिया सर ये भी ए है, ठीक है, ए नहीं एक्स, सॉरी एक्स है, ठीक है। तो ये सारा क्या हो गया, सारा का सारा ये अपन ने कह दिया कि सर ये सारा कुछ एज हो गया। क्यूब है, क्यूब का मतलब पता, पता ही है आपको यार, क्यूब एक क्यूबॉइड के जैसा ही है जिसमें लेंथ, ब्रेथ, हाइट तीनों इक्वल होते हैं। तो ये अपना हो गया सर क्यूब। बात क्लियर है क्या? यस सर, हमारी बात बिल्कुल क्लियर है। तो सर इसको अपन दोबारा बना लेंगे। जरा आप एक बात काम, कान खोलकर सुनो, मतलब कान खोलकर क्या सुनो, ट्राई करो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का, ठीक है, डन सर। तो बेटा सेकंड क्वेश्चन में, अरे भाई मुझे लग रहा है कि मेरा ओके उड़ गया, उड़ गया, उड़ गया यार, डायग्राम फिर से बनाना पड़ेगा। कोई नहीं, डायग्राम फिर से बना लेंगे अपन, क्यूब ही तो बनाना है सर। चलो क्यूब बनाते हैं सर। तो वॉल्यूम ऑफ अ क्यूब का क्वेश्चन है भैया, क्यूब बनाएंगे, क्यूब बनाएंगे, क्यूब बनाएंगे, प्यारा सा क्यूब बनाएंगे सर। अब मुझे लग नहीं रहा कि उस जैसा सुंदर क्यूब बन पाएगा। अरे नहीं जीशान सर, आपसे अगर ना बन पाए तो बेकार है फिर। चलो भैया ये बन गया, ये अपना प्यारा सा क्यूब रेडी है, लेकिन उससे अच्छा नहीं बना यार, पहले अच्छा बना था, ठीक है। ये अपना क्यूब है और सर जी क्यूब में क्या होता है भैया, सिर्फ और सिर्फ तीन चीजें हैं, लेंथ ब्रेथ हाइट ना, लेंथ ब्रेथ हाइट तीनों इक्वल होती हैं, जिनको एज बोला जाता है। तो यहां से लेकर यहां तक सर क्या है, यहां से लेकर यहां तक सर एज है। क्या है दोस्त, ये एज, इसको एक्स मान लेते हैं, लेट अस से एक्स सेंटीमीटर, क्या मान लेते हैं, एक्स सेंटीमीटर, ठीक है सर। ये ब्रेथ है सर, दिस इज ब्रेथ, इसको क्या मान लेते हैं, एक्स सेंटीमीटर, सब बराबर होता है बेटा। ये हाइट है सर जी, ये क्या है सर जी, हाइट, इसको क्या मानेंगे, इसको भी एक्स मानना पड़ेगा क्योंकि सब बराबर रहता है, ठीक है। आगे चलते हैं, क्वेश्चन कह रहा है the volume of a cube is increasing at a rate of 9 cubic. अब तुमको एक चीज बताता हूं, क्या यहां पर इंक्रीजिंग का यूज हुआ है, इंक्रीजिंग शब्द का यूज हुआ है, और यहां पर कहां चला गया, यहां पर भी इंक्रीजिंग शब्द का यूज हुआ है। समझ जाना बेटा, बहुत इंपॉर्टेंस है इन दोनों वर्ड्स की, मैं बताता हूं क्यों। सुनो <clears throat> बात नंबर एक, the volume of a cube is increased at a rate of 9 centimetre cube per second. इस पूरी लाइन को अच्छे से समझो, 9 सेंटीमीटर क्यूब पर सेकेंड, इसका मतलब समझे, थोड़ा डिकोड करना सीखो, थोड़ा डिकोड करना सीखो। The volume of a cube is increasing at a rate of, भैया रेट ऑफ चेंज हमें दिया गया है, रेट ऑफ चेंज हमें दिया गया है, किसका रेट ऑफ चेंज हमें दिया गया है, सुनो ध्यान से, गिवन अपन लिखते हैं सर गिवन, क्या गिवन है सर जी हमें, हमें गिवन है रेट ऑफ चेंज। किसका रेट ऑफ चेंज गिवन है सर जी, चलो ये भी देख लेते हैं। यहां लिखते हैं अपन रेट ऑफ चेंज, क्या रेट ऑफ चेंज भाई साहब, <clears throat> हाँ, rate of change of volume, rate of change of volume of a cube, rate of change of volume of a cube, ये हमको दिया गया है, ठीक है। और किसके रिस्पेक्ट में दिया ये भी पता कर लो भैया, ये भी पता कर लो, अभी बताते हैं। देखो इन्होंने बताया नहीं किसके रिस्पेक्ट में, लेकिन हम पता कर चुके हैं बेटा इसको देखकर। 9 सेंटीमीटर क्यूब मतलब वॉल्यूम, क्यूब भैया किसकी यूनिट में आता, वॉल्यूम की यूनिट में आता, ठीक है। तो ये जो 9 सेंटीमीटर क्यूब है ये वॉल्यूम का चेंज है, rate of change of volume with respect to second, मतलब कि विद रिस्पेक्ट टू सेकंड क्या होता है भाई, टाइम। तो हम लिखेंगे rate of change of volume of a cube with respect to time. याद रखना ये विद रिस्पेक्ट टू टाइम है। तो अगर हम ध्यान से, ध्यान से अगर हम थोड़ी अकल लगा लें तो यार rate of change of volume, अगर हमने वॉल्यूम को वी से डिनोट किया, let let V be volume of a cube, V be volume of a cube, हमने V को वॉल्यूम ऑफ अ क्यूब मान लिया, साथ ही साथ x be side या x be edge of a edge या साइड भी कह सकते हो ऑफ अ क्यूब, क्यूब का ईच साइड या ईच एज को x मान लिया। ध्यान से सुन लो, हमने v क्या मान लिया sir, v be the volume of a cube, x be the edge of the cube, ठीक है।
तो इसके अनुसार rate of change of volume, अगर रेट ऑफ चेंज को हटाना है तो डी आ जाता है। ध्यान से सुनो sir ji, rate of change को हटाना है तो डी आ जाता है। डी किसका, वॉल्यूम का, V with respect to time, तो नीचे D T, dV upon dt हमें दिया गया है। ध्यान से सुन लो, डीवी हमें डीवी अपॉन dt हमको दिया गया है 9 सेंटीमीटर क्यूब पर सेकेंड, ये हमको दिया गया है। Rate of change of volume of a cube with respect to time is 9 centimetre per second, 9 centimetre cube per second, ठीक है। ये हमको दिया गया है सर जी, अपन ने इसको मान लिया लेटेस्ट से, ये हमारा हो गया इक्वेशन नंबर सर जी 1। क्लियर है? हाँ सर बिल्कुल क्लियर है। आगे चलते हैं, मूविंग ऑन टू नेक्स्ट। अरे भैया लाली, ठीक है चलो। How fast is the surface area increasing? Surface area का रेट ऑफ चेंज इंक्रीजिंग है, इंक्रीजिंग मतलब पॉजिटिव है, ठीक है। सरफेस एरिया का रेट ऑफ चेंज बताना है when the length of the edge is 10 centimetre. सुनो, अब सरफेस एरिया को हम लेट कर लेते हैं ए से, सरफेस एरिया को ए से लेट कर लेते हैं, ठीक है, ए से लेट कर लेते हैं सरफेस एरिया को, A be the surface area, A be the surface area, ठीक है। हमने लेट कर लिया कि जो ए है वो सरफेस एरिया है और इसको कर दिया बेटा अपन ने सर्किल, ठीक है। ए क्या है? Surface area. अब पूछा क्या है, ध्यान से सुनना जी सर, टू फाइंड, फाइंड क्या करना है, टू प्रूव नहीं, टू फाइंड, ठीक है। क्या फाइंड करना है सर जी? हमें फाइंड करना है हाउ फास्ट, कितनी तेज, भाई रेट की बात हो रही है, हाउ फास्ट का मतलब है rate of change, rate of change, ठीक है। हमें फाइंड करना है rate of change of surface area. हमें क्या फाइंड करना है sir? Rate of change of surface area of cube, surface area of cube. हमें क्यूब का सरफेस एरिया का रेट ऑफ चेंज निकालना है, किसके रिस्पेक्ट में? आगे पढ़ लो ना, rate of change of surface area किसके रिस्पेक्ट में? भैया दिया ही नहीं गया, इनने कह दिया how fast is the surface area increasing when the length of the edges. भाई किसके रिस्पेक्ट में? टाइम के रिस्पेक्ट में। जब कुछ दिया ही नहीं है तो ये किसके रिस्पेक्ट में था? टाइम के रिस्पेक्ट में, तो इसको भी लिखेंगे with respect to time, time के रिस्पेक्ट में ही हमें निकालना है। मतलब ओवरऑल अगर मैं इसको डिकोड करूं तो हमें rate of change of surface area निकालना है। सरफेस एरिया को हम काहे से डिनोट करते हैं? कैपिटल ए से। तो बेसिकली हमें कैपिटल ए का डी ए बाय टाइम के रिस्पेक्ट में डी टी हमें ये निकालना है। और जब ये निकालेंगे तब हम ये चीज डी ए बाई डी टी किस पर निकालेंगे? एट, ध्यान से सुन लो बेटा, At length of an edge is 10 centimetre. At 10 मतलब हमें जो फाइंड करना है वो ये है, ध्यान से सुनना सर, जी सर, हमें जो फाइंड करना है वो ये है D A by D T, ठीक है, D A by D T at x, edge क्या है, एज हमें 10 सेंटीमीटर दी गई है, at x is equal to 10 centimetre, x is equal to 10 centimetre, और यहां लिख दिया हमने is equal to question mark, this we have to calculate, ये हमें कैलकुलेट करना है। बात समझ में आ गई? हाँ सर बात समझ में आ गई। बस अब शुरू करेंगे अपन अपना पूरा का पूरा कहानी। तो भैया यहां पर आपको बहुत इंपॉर्टेंट चीजें सारी मैंने बता दी हैं, क्या गिवन है, क्या निकालना है, एवरीथिंग is in detail आपको लिखकर मैंने चीजें एक्सप्लेन कर दी हैं। अब हम सॉल्व करना शुरू करेंगे, ठीक है, we will start solving now. ध्यान से सुनना जी सर, हमें जो गिवन है सबसे पहले हम उसमें काम करेंगे, ठीक है बेटा। वॉल्यूम क्या होता है sir, volume of cube. Sir ji अगर हम वॉल्यूम ऑफ क्यूब की बात करें तो वॉल्यूम ऑफ क्यूब होता है एच का cube, edge into edge into edge, है ना, length into breadth into height, यानी x into x into x, यानी एक्स क्यूब। सर क्या होगा, edge cube, E D G E edge cube, यानी कि एज एक्स है बेटा तो x cube, x cube centimetre cube, अभी मैं यूनिट नहीं लगा रहा हूं, ठीक है। अच्छा, वॉल्यूम ऑफ क्यूब को अपन ने वी से डिनोट किया तो अपन ने बोल दिया v is equal to x cube, ठीक है सर, डन है, परफेक्ट है, बिल्कुल डन है। आगे चलते हैं, ध्यान से सुनना जी सर। dv by D T हमें दिया गया है, तो अगर v को dv by D T करना है तो इसका मतलब डिफरेंशिएशन करना है। चलो सर अपन डिफरेंशिएशन करें, डिफरेंशिएटिंग विद रिस्पेक्ट टू, भैया किसके, टाइम के, with respect to, with respect to time, यानी कि t, t के रिस्पेक्ट में अपन डिफरेंशिएट कर रहे हैं, ठीक है सर। तो v, ध्यान से सुनना बेटा, v के पीछे क्या लग जाएगा और x cube के पीछे क्या लग जाएगा सर, जैसे ही आपने डिफरेंशिएटिंग का वर्ड यूज किया इसके पीछे d लग जाएगा, अपॉन में d t आएगा जो कि t के रिस्पेक्ट में हो रहा, इसके पीछे भी d लग जाएगा, अपॉन में dt आएगा जो कि t के रिस्पेक्ट में हो रहा। पहली बात क्लियर है? हाँ सर। तो अब अपन को ये सॉल्व करना है, चलो इसको सॉल्व करते हैं, ठीक है। dx square by dx cube by dt, d by dt of x cube, of x cube, ये आएगा बेटा three x square, three x square into d x by d t, d x by d t, ये आएगा, ठीक है। कैसे आएगा? सिंपल है यार, अपन ने सीखा नहीं है क्या, d by d x of x की पावर एन क्या होता है सर, ये होता है एन एक्स की पावर एन माइनस वन, ये होता है, और फिर एक्स का भी d by d x होता, d by d x of x, है ना। अगर इस x की जगह इस x cube, x cube आ जाए और t आ जाए, d by D T, इसकी जगह मैं d by D T कर दूं D by D T और x की पावर थ्री, तो क्या होगा सर, सिंपल है, ये हो जाएगा थ्री एक्स की power three minus one, n की जगह थ्री है तो थ्री एक्स की power three minus one into d by d t, d by d t किसका बेटा, d by d t of x, फिर x का d by d t हो जाएगा। <clears throat> तो ये three x square d x by d t हो जाएगा। तो इसकी जगह मैंने क्या लिख दिया बेटा, इसकी जगह मैंने लिख लिया, ध्यान से सुनना, d three x square d x by d t, ठीक है। प्रीवियस चैप्टर का है ये तो, ये तो बिल्कुल प्रीवियस चैप्टर का है, three x square into d x by d t. आराम से सिखाऊंगा, सारी चीजें डिटेल में सिखाऊंगा। अब ये चीज जो आई ना dy by D T, यार इसकी वैल्यू तो अपन को दी गई है नाइन, ये तो अपन को नाइन दी गई है, हाँ सर। तो इसकी जगह हमने क्या लिखा सर, नाइन, क्योंकि ये हमें दिया गया था, इक्वेशन बना लो चाहे, इक्वेशन फ्रॉम इक्वेशन वन, ये नाइन हो गया, is equal to three x square, ठीक है sir, into d x by d t. Done है, बिल्कुल डन है। ये इधर जाएगा डिवाइड करने, nine by three x square, ठीक है sir, is equal to d x by d t. बेटा ये कट जाएगा, वन अपॉन एक्स स्क्वायर आएगा। तो d x by d t क्या आया, यहां लिख लेता हूं मैं, ठीक है, यहां लिख लेता हूं, स्पेस की कमी पड़ रही है। Therefore d x by d t क्या आया बेटा, ये आया one upon three x square, ठीक है। नाइन, ओ सॉरी थ्री ऊपर आएगा यार, थ्री ऊपर आएगा, नाइन, ठीक है, थ्री ऊपर आएगा, sorry, three upon x square, ये आएगा बेटा थ्री अपॉन एक्स स्क्वायर। इसको इक्वेशन नंबर टू मान लो बेटा। अभी आधा हुआ क्वेश्चन, अभी आधा हुआ है, ठीक है, तसल्ली से सिखाना चाहता हूं इसलिए थोड़ा धीरे धीरे कर रहा हूं। अब सर हमें निकालना क्या है, अभी जो हमें गिवन था उसकी मदद से हमने dx by dt निकाल लिया। अब इसका इस्तेमाल कहां होगा बेटा, इसका इस्तेमाल होगा इसकी वैल्यू निकालने पर, dA by dt निकालना है। अब dA by dt अगर आपको निकालना है दोस्त, ध्यान से सुनना, अगर dA by dt आपको निकालना है, ध्यान से सुनो, dA by dt निकालना है तो आपको सबसे पहले समझना पड़ेगा A क्या है सर, A area है। ध्यान से सुनना जी सर। तो अपन ने एरिया लिखा और एरिया का फॉर्मूला क्या होता है बेटा, अगर मैं आपसे कहूं एरिया, एरिया मतलब क्यूब का एरिया, भैया क्यूब का एरिया होता है six into edge square. Area of cube क्या होगा बेटा, एरिया ऑफ क्यूब होगा, एरिया का मतलब है टोटल सरफेस एरिया पूछा जा रहा है, तो एरिया का मतलब होगा बेटा six into edge cube, six into edge cube, E D G E edge square, sorry edge cube नहीं एज स्क्वायर, तो एज तो एक्स है, तो बेटा एरिया ध्यान से सुनो, एरिया को ए से डिनोट करा, ये हो जाएगा सिक्स इंटू एक्स स्क्वायर। इतनी बात क्लियर है? हाँ सर। अब dA upon dt, मुझे d लगाना है, अगर मुझे इसके पीछे d लगाना है डिफरेंशिएशन वाला तो यार डिफरेंशिएट करना पड़ेगा, तो चलो आओ डिफरेंशिएट करेंगे। तो यहां लिखेंगे बेटा differentiating with respect to x, नहीं sir, with respect to upon में t है बेटा, with respect to time t, t के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करेंगे। जैसे ही हमने डिफरेंशिएशन शुरू किया दोस्त, a के पीछे लग जाएगा d by D T, D by D T लग जाएगा ए के पीछे, इसके पीछे भी लग जाएगा बेटा डी बाई डी टी, दोनों के पीछे लग जाएगा। समझ में आ रही है बात? यस सर। यहां लिख देंगे बेटा ए और यहां लिख देंगे सिक्स एक्स स्क्वायर। सिक्स तो कोएफिशिएंट है, कांस्टेंट नंबर है, पीछे चला जाएगा, तो बेटा अपन क्या लिखेंगे, सिक्स को पीछे कर देंगे, d by d t of x square. Clear है? हाँ सर। अब इसको अगर सॉल्व करेंगे, ध्यान से सुनो, d by d t of x square, तो इसको x की पावर n मान के ये हो जाएगा 2x की power two minus one, n x की पावर n minus one, तो ये 2x हो जाएगा। फिर बेटा x का देखो, x की पावर 2 का करा अपन ने, सिर्फ पावर 2 का, फिर x का करो into d by d t, d by d t चल रहा है, ठीक है सर। अब x का करेंगे तो dx by D T, ये आएगा बेटा अपन का d by d t x square के बदले, इस पूरे के बदले अपन को ये लिखना है two x into d x by d t, ठीक है, डन सर। चलो आगे चलते हैं, ठीक है। तो अपन क्या करेंगे सर, अपन यहां लिख लेंगे सिक्स इंटू, ये आ जाएगा अपना टू एक्स, सॉल्व करके दिखा दिया मैंने साथ में, वहां पर सॉल्व है, ठीक है, two x into d x by d t. अब यहां बात ये आ रही कि यार ये क्या है, और इसकी वैल्यू अपन ने ऑलरेडी निकाल के रखी है dx by d t three upon x square, इसीलिए निकाली थी बेटा थ्री अपॉन एक्स स्क्वायर। तो अपन क्या कहेंगे बेटा, ये आ जाएगा twelve into twelve x into d x by d t, ठीक है। अब अपन क्या लिखेंगे, by equation two, by equation two, equation two क्या थी याद करो, by equation two d x by d t is equal to, यही थी ना equation, d x by d t is equal to, d x by d t is equal to three upon x square, three upon x square, ये अपन यहां रख देंगे बस, है ना, यहां रख देंगे बस, वैल्यू अपन को कुछ नहीं करनी है, वैल्यू रखनी है बस ऊपर, ज्यादा कुछ नहीं करना है, ठीक है, डन। तो ये क्या आ जाएगा बेटा, d A upon d t आ रहा है, ये क्या आ रहा है sir, d A upon d t, d A upon d t is equal to twelve x, ठीक है sir, twelve x into into d x upon d t की जगह थ्री अपॉन एक्स स्क्वायर लिख दिया सर जी, ठीक है। काटा पीटी करेंगे, सॉल्व करेंगे, x से x कट जाएगा बेटा, ये x से ये x कट जाएगा, थर्टी सिक्स अपॉन एक्स आया, क्या आया बेटा, ट्वेल्व थ्री थर्टी सिक्स, थर्टी six upon x, ये आंसर आया क्या? हाँ बेटा ये आंसर आया, लेकिन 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 हमारा जो क्वेश्चन था वो था d A upon d t, हमें ये d A upon d t खाली नहीं निकालना था, हमें d A upon d t काहे पे निकालना था, जब x यानी ईच साइड इज टेन, जब ईच साइड हमको टेन दी गई है, देखो ये निकालना था, dA upon dt at x is equal to 10 at the length of h is 10 centimeter। तो अब हम यहां पर 10 रखेंगे, तो यहां पर कुछ नहीं करना होता है, dA upon dt अपना <clears throat> 36 upon 10 आया, ध्यान से सुनना, dA upon dt अपना 36 अपॉन एक्स आया, 36 अपॉन एक्स। तो कुछ नहीं करना होता, एक्स की वैल्यू 10 रख दो, तो 36 अपॉन 10, तो आंसर क्या आएगा 3.6। अब कई बच्चे 3.6 लिखकर छोड़ देंगे, जबकि ये इनकम्प्लीट है, मार्क्स कट जाएंगे अगर आपने यहां पर सिर्फ 3.6 छोड़ा। थोड़ा अकल लगाओ, थोड़ी दिमाग लगाओ। एरिया की यूनिट क्या होती है? एरिया की यूनिट भाई सेंटीमीटर में चल रहा ना सब, सेंटीमीटर स्क्वायर, तो बेटा अपन लगाएंगे सेंटीमीटर स्क्वायर अपॉन, अपॉन क्यों? क्योंकि अपॉन में टाइम, डीटी, डीटी का मतलब है टाइम, टाइम के अकॉर्डिंग, तो टाइम सेकंड में होता है सर, तो यहां सेकंड लगाया। This is our answer, 3.6 centimetre per second, है ना, 3.6 सेंटीमीटर स्क्वायर पर सेकंड, ये आंसर है बेटा अपना। I hope आपको ये बहुत अच्छी तरह से एग्जाम्पल नंबर 2 समझ में आ गया होगा। नहीं आया हो तो बेटा जल्दी से मुझे चैट बॉक्स में बता देना, बढ़िया तरीके से करा दूंगा, कोई दिक्कत का सामना आपको नहीं करना होगा। बात क्लियर है तो चैट बॉक्स में मुझे आप लोग ये भी बताते जाना कि हाँ सर क्लियर होती जा रही है चीजें, there is no doubt, there is nothing to worry, है ना। देखो डाउट हो तब भी बताओ, डाउट नहीं हो तब भी बताओ यार, लेकिन बताना तो आपको पड़ेगा। क्लियर है? हाँ सर बिल्कुल क्लियर है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 3 पे, and let us start with question number 3 now. Moving on to our third example, देखते हैं सर तीसरा एग्जाम्पल क्या है। इसको इरेज कर दूं? यस सर इसको इरेज कर दो, ठीक है। तो ये इरेज हो गया बेटा, ये भी इरेज कर रहा हूं, this is also erased. आगे चलते हैं, ये रहा एग्जाम्पल नंबर 3 दोस्त, जल्दी से एग्जाम्पल नंबर 3 पढ़ेंगे। देखो पढ़ेंगे थोड़ा जल्दी पर करेंगे आराम से, हर एक स्टेप को फील करना है, ठीक है। देखो, a stone is dropped into a quiet lake, एक लेक है, पानी का लेक है, पानी बिल्कुल शांत है, बिल्कुल भी हिल नहीं रहा है, ठीक है। And waves move in circles at a speed of 4 centimetre per second. ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, इस लाइन को हमें डिकोड करना पड़ेगा, इस लाइन को हमें डिकोड करना पड़ेगा। 4 सेंटीमीटर पर सेकेंड को अगर हम लिखें तो हम ऐसे लिख सकते हैं, 4 सेंटीमीटर पर सेकेंड, हम ऐसे लिख सकते हैं, है ना, लिख सकते हैं। हाँ सर, इसको डिकोड करेंगे अभी अपन, ठीक है। <clears throat> सुनो, सपोज अगर मैं लेक में एक पत्थर छोड़ दूं तो क्या होता है, अगर आपने नोटिस किया हो, अगर आपने कभी लेक या पानी में गए हो, लेक या ओशंस में पानी पत्थर फेंकते हैं तो उसमें सर्कल्स बनते जाते हैं और फिर वो धीरे धीरे पहले एक बनेगा, फिर दूसरा, फिर तीसरा, और वो बड़े होते जाते हैं। समझ रहे हो ना, सर्कल्स बनते जाते हैं। जैसे मैंने पत्थर फेंका तो एक सर्कल बनेगा, फिर थोड़ी देर फिर, फिर मतलब मिली सेकंड्स में बड़ा हो जाएगा, फिर और मिली सेकंड्स में बड़ा हो जाएगा, फिर और सेकंड्स में बड़ा हो जाएगा। तो सर ये सर्कल धीरे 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 बढ़ते जाते। क्या बढ़ रहा है? सर्कल का साइज बढ़ रहा है, मतलब रेडियस बढ़ रहा है, रेडियस बढ़ रहा है। डिकोड करो बेटा, डिकोड करो मेरे बच्चे, डिकोड करो। डिकोड करना बहुत जरूरी है, अगर आप डिकोड नहीं कर पाए तो फिर दिक्कत हो जाएगी, है ना। डिकोड करना इज वेरी इंपॉर्टेंट कि क्या चीजें हैं। तो सर वो ये कह रहे वो ये कह रहे हैं कि हर एक सेकंड में वो जो सर्किल बन रहे हैं वो चार चार सेंटीमीटर बड़ा होता जा रहा है। ध्यान से सुनना बेटा, ध्यान से सुनना। यहां से लेकर यहां तक मान के चलो, मान के चलो फॉर एग्जाम्पल पहला सर्किल था दो सेंटीमीटर का, फिर जैसे ही एक सेकंड हुआ, जैसे ही एक सेकंड हुआ तो ये सर्किल अब दूसरे बड़ा हो गया। कितना बड़ा हो गया? चार सेंटीमीटर और बड़ा हो गया। मतलब अभी फोर, अभी टू था, अब टू प्लस फोर ये सिक्स हो गया सर। फिर एक और सेकंड के बाद ये फिर चार सेंटीमीटर और बड़ा हो गया, ये एक सेकंड के बाद अब इस पे आ गया, इस वाले पे आ गया, ठीक है। तो इसका मतलब छह था, अब चार और बढ़ गया, इसका मतलब ये अब दस सेंटीमीटर हो गया। कितना हो गया? दस सेंटीमीटर। सर एक सेकंड के बाद ये और बड़ा हो गया, तो बेटा कितना हो गया? दस और चार चौदह, फोर्टीन सेंटीमीटर हो गया। फिर एक सेकंड के बाद ये और बड़ा रेडियस हो गया, और बड़ा सर्किल हो गया, यानी अठारह, चार चार सेंटीमीटर हर सेकंड में बढ़ता जा रहा है सर्किल का साइज। कुछ समझ में आ रही है बात? कुछ समझ में आ रही है बात? देखो सर्किल का साइज बढ़ने का मतलब है रेडियस बढ़ना। ध्यान रखना कि सर सर्किल अब बड़ा हो गया, अब बड़ा हो गया, तो आपके दिमाग में सबसे पहले एक ही चीज आएगी कि यार उसका रेडियस बढ़ रहा होगा। तो सर्किल का जो रेडियस बढ़ रहा है, हमने डिकोड कर लिया कि रेडियस की बात हो रही है, जो सर्किल का रेडियस बढ़ रहा है ना वो बढ़ रहा है फोर सेंटीमीटर पर सेकेंड। तो अपन क्या लिखेंगे? Radius, radius increases, radius increase हो रहा है, बढ़ रहा है, radius increases at a rate of, ये रेट है बेटा ध्यान से सुनना, पर सेकंड मतलब rate, radius increases at a rate of, यहां लिख दो रेडियस को, ठीक है, radius increases at a rate of, rate बोले तो स्पीड, रेट कुछ भी कह सकते हो, at a rate of four centimetre per second. तो सर जी ये जो दी, चीज दी गई है ना फोर सेंटीमीटर पर सेकेंड, ये हमें रेडियस का रेट ऑफ चेंज दिया, रेट ऑफ चेंज दिया, ठीक है। तो हम कह सकते हैं कि अगर हम रेडियस को डिनोट कर रहे हैं आर से, ध्यान से सुनना, let R be radius of a circle, let R be radius of a circle, ठीक है। चलो sir, radius of a circle, ठीक है, क्लियर है? हाँ सर क्लियर है। रेडियस ऑफ the, ठीक है ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, रेडियस के अलावा कुछ और दिया भी नहीं है, ठीक है। Let R be the radius of a circle. अब सुनते हैं ना, देखो radius increases at a rate of, ये रेडियस कहीं नहीं दिया उन्होंने लिखकर, देखो कहीं भी रेडियस नहीं दिया, बस उन्होंने ये दिया कि सर्किल जो है ना वो इंक्रीज कर रहा है, waves move in circles at a speed of four centimetre per second. एक सर्किल, फिर दो, फिर तीन, चार, बड़े बड़े होते जाएंगे सर्किल, हर सेकंड के बाद सर्किल चार सेंटीमीटर बड़ा होता जाएगा। चार सेंटीमीटर क्या, चार सेंटीमीटर रेडियस बड़ा होता जाएगा। कि पहला सर्कल अगर दो सेंटीमीटर का है तो दूसरा सर्कल एक सेंटी एक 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 सेकंड के बाद दो प्लस चार छह सेंटीमीटर रेडियस का बनेगा। दूसरे सेकंड के बाद एक और सर्कल बन जाएगा, छह प्लस चार दस सेंटीमीटर का बनेगा। I hope आपको समझ में आ गई होगी, ठीक है, डन सर। तो यार रेडियस का रेट ऑफ चेंज हमें दिया है, इसका मतलब हमें D R by D T दिया है और ये दिया है हमें फोर सेंटीमीटर पर सेकेंड। ये बेटा गिवन है, ध्यान से सुन लो, दिस इज गिवन, ठीक है। ये हमें क्या है sir, this is given to us, हमें दी गई है जानकारी, ठीक है, तो गिवन है। डी अपॉन डी, डी क्यों लगाते हैं सर? डेरिवेटिव, भाई रेट ऑफ चेंज को तो हम डेरिवेटिव से ही दिखाएंगे ना, तो rate of change of radius with respect to time. Sir time कैसे आ गया अपॉन में टी? अरे भाई देखो ना, अपॉन में सेकंड है, सेकंड का मतलब क्या है? टाइम। तो D R upon D T हमें दिया गया है, याद रखना, ठीक है सर, याद रहेगा। अब पूछ क्या रहा है वो जरा ये देखते हैं। तो sir what they are asking is at the instant when the radius of the circle wave is 10 centimeter, how fast is the enclosed area increasing? वो कह रहे हैं कि भैया एरिया बताओ, इन्होंने कहा एरिया के बारे में जानकारी दो। तो सुनो, अपन को पहले तो लेट करना पड़ेगा एरिया ऑल्सो, है ना, तो इसको हटाते हैं और अपन ऊपर लिखते हैं लेट, ठीक है। Let R be the radius of a circle, A be the area, A be the area of a circle, A be the area of a circle. Circle का एरिया मान लिया अपन ने, क्या सर? ए, ठीक है, सुनते जाना जी सर। तो ये अपन को दिया गया, ध्यान से सुनो, निकालना क्या है ये देखो सर, टू फाइंड, टू फाइंड, ठीक है सर, हमें निकालना है, ध्यान से सुनिएगा, rate of area increasing. Area के बारे में बात हुई है, अब एरिया थोड़ी ना निकालना, एरिया कितने रेट से इंक्रीज कर रहा है ये निकालना है। मैं फिर बोल रहा हूं, एरिया कितने रेट से इंक्रीज कर रहा है, अपन को निकालना है rate of increasing of area, rate of increase in area, rate of increase in area, कि एरिया कितनी स्पीड से इंक्रीज कर रहा है, किस रेट से इंक्रीज क्यों कर रहा है। देखो क्लियरली लिखा हुआ है area increase at what rate या how fast is the enclosed area increasing. कब? जब 10 सेंटीमीटर हो। क्या 10 सेंटीमीटर हो? सर्कुलर वेव 10 सेंटीमीटर हो, सर्कुलर वेव की रेडियस 10 सेंटीमीटर हो। Rate of increase in area at radius 10 centimetre, ये निकालना है। तो अगर हमने इसको और अच्छे से डिकोड किया तो रेट ऑफ चेंज क्या होता है? D by D. Sir D by D होता है रेट ऑफ चेंज, ठीक है। किसका? Rate of change of area, यानी एरिया का निकालना है किसके रिस्पेक्ट में? ऑब्वियसली सर टाइम के रिस्पेक्ट में चल रहा है तो हम टाइम के रिस्पेक्ट में ही निकालेंगे भाई, टाइम के रिस्पेक्ट में ही तो निकलेगा, जैसे टाइम के रिस्पेक्ट में, ठीक है। तो इज इक्वल टू क्या सर, इसको किस पे निकालना है? इसको निकालना है बेटा जब रेडियस हमें 10 दिया हो, is equal to question mark, ये हमें कैलकुलेट करना है। I hope आपको 110% समझ में आ रहा होगा। आओ चलो शुरू करते हैं निकालना।
तो यार एरिया के बारे में अगर हमें बात करनी है तो हमें एरिया के फॉर्मूले से शुरू करना पड़ेगा। एरिया ऑफ अ सर्कल ये क्या होगा सर, ये होता है पाई आर स्क्वायर। तो हमने सिर्फ और सिर्फ ये लिखना है A is equal to pi r square. अब मुझे ए के पीछे डी चाहिए बोले तो डिफरेंशिएशन, तो डिफरेंशिएट करो, तो अपन लिखेंगे differentiating with respect to x, नहीं लिख देना, डिफरेंशिएटिंग विद रिस्पेक्ट टू, बेटा किसके रिस्पेक्ट में करना है, अपॉन टी, सर टाइम के रिस्पेक्ट में करना है, with respect to time T, ठीक है सर। जैसे ये लिखा बेटा ए के पीछे डी बाई डी टी लग जाएगा और पाई आर स्क्वायर के पीछे भी डी बाई डी टी लग जाएगा। बात समझ में आ रही है? यस सर समझ में आ रही है। ये हो गया D A by D T, ये हो गया पाई आर स्क्वायर, ठीक है। अब देखना ये तो अपना आंसर आ गया D A by D T, ये तो अपना आ गया जो अपन को चाहिए था, ठीक है। दिस इज रिक्वायर्ड, यही तो चाहिए था। जब ये आ जाएगा तो अपन आर टेन रख देंगे, कोई बड़ी बात नहीं है। तो सर जी अपन अब ध्यान से सुनना बेटा, डी बाई डी टी के पीछे पाई को बुला लेंगे क्योंकि पाई एक कांस्टेंट नंबर है जो कोएफिशिएंट बन के अभी आया है, और बाकी आर स्क्वायर। अब इतने पार्ट का बेटा आपको पता ही है यार क्या होगा, टू आर आएगा, तो हम लिख देंगे sir pi into two r, pi into two r, two r तो आ जाएगा स्क्वायर का, मैं क्या बोल रहा था, टू आर तो आ जाएगा स्क्वायर का। जब आपने स्क्वायर का डेफ डिफरेंशिएशन किया तो टू आर आएगा, फिर आर का भी करना पड़ेगा, मतलब sir d by d t, अभी आपने स्क्वायर टू का करा, अब आपको आर का करना पड़ेगा। और जैसे ही आप आर का करोगे तो बेटा ध्यान से देखो, ये जो दिख रहा है ना आपको, हाँ सर ये जो दिख रहा है ना, इसकी वैल्यू हमें तो पता ही नहीं है। अरे भाई पता है, इसी की वैल्यू तो दी गई है, d r by d t four centimetre per second, यही तो दी गई है दोस्त। इसको इक्वेशन वन लिख लेंगे और यहां लिखेंगे by equation one, by equation one. Equation one क्या है भैया, इक्वेशन वन सर जी ये है, by equation one d r upon d t is equal to, d r upon d t is equal to sir जी कितना दिया गया था अपन को सर जी, four centimetre per second, four centimetre per second. चलो आओ अपन यहां पर पुट कर लेते हैं। तो सर आंसर आ गया हमारा d A by d t is equal to, d A by d t is equal to pi two r into, या टू पाई आर लिख लेते हैं सीधा, टू पाई आर, ये टू पाई आर है इंटू फोर, इंटू इस पूरे की जगह बेटा फोर लिखा तो ये आ जाएगा eight pi r, eight pi r. Unit अगर लिखने की बात करें तो एरिया और टाइम, तो एरिया क्या होगा, सेंटीमीटर स्क्वायर होगा सर, है ना, और अपॉन टाइम का मतलब है सर सेकंड होगा। ये आंसर आ गया, लेकिन हमें answer d A by d t निकालना है r is equal to ten पर, तो बेटा r is equal to ten पर निकाल देंगे। कैसे निकालेंगे, सिंपल है sir, therefore d A by d t at r is equal to 10, at r is equal to 10 is equal to, is equal to 8 pi r। ध्यान से सुनना, 8 पाई आर, आर 10 है सर, आर क्या है बेटा, आर 10 है, तो अपन 10 लिख देंगे, एट पाई इंटू टेन, तो सर ये एट्टी पाई आ जाएगा। आंसर क्या आया बच्चा? आंसर आया सर एट्टी पाई। और बेटा वही यूनिट वही लिखेंगे क्योंकि एरिया अपॉन टाइम चल रहा, सेंटीमीटर स्क्वायर पर सेकेंड। ये आंसर है दोस्त, ये हमारा आंसर है, ठीक है। हर एग्जाम्पल को डिटेल में और आराम से और पूरी आप कह सकते हो हर एक स्टेप को डिटेल में समझाऊंगा, ठीक है, ताकि तुम अगर सुनो ना तो तुम्हें समझ में आ जाए कि हाँ यार इस क्वेश्चन को तो ऐसे करना था, कितना आसान था, ये तो टफ है ही नहीं है बिल्कुल, है ना। ये चीजें तुम्हें तब समझ में आएंगी जब तुम समझना चाहोगे। Getting my point? Yes sir. चलो आगे बढ़ते हैं, मूविंग ऑन टू नेक्स्ट, और देखते हैं सर नेक्स्ट हमारा एग्जाम्पल नंबर कौन सा है भाई। एग्जाम्पल नंबर फोर आएगा अब अपना, ठीक है, डन सर। <clears throat> चलो भाई ये कौन सा एग्जाम्पल था? एग्जाम्पल नंबर थ्री था। आंसर क्या आया? एट्टी पाई, परफेक्ट है, सही है, eighty pi centimetre square per second. Done, yes sir done. चलो आगे चलते हैं, मूविंग ऑन टू नेक्स्ट, और देखते हैं सर नेक्स्ट वाला हमारा क्वेश्चन कैसे हम सॉल्व करेंगे उसे। चलो इसको इरेज करता हूं बेटा मैं, और चलते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन। इसको इरेज करना है पूरा, ये आंसर है, ठीक है। इसको इरेज किया, ये रहा बेटा हमारा क्वेश्चन नंबर फोर या एग्जाम्पल नंबर फोर, इसको भी इरेज कर दिया था, ठीक है। चलो भैया एग्जाम्पल नंबर फोर की तरफ चलें। एग्जाम्पल फोर कह क्या रहा, ध्यान से सुनना। The length x of a rectangle, पहले तो रेक्टेंगल बनेगा, देखो जहां फिगर बना सकते हो बनाओ, यूज हो या ना हो, मजा आता है यार देखने में, ठीक है। तो ये रेक्टेंगल बना दिया, रेक्टेंगल की लेंथ क्या है भैया एक्स, ब्रेथ क्या है भैया नहीं पता, तो सर लेंथ हमने लिख ली एक्स, दिस इज लेंथ, यहां से लेकर यहां तक ये लेंथ है, कितनी है बेटा एक्स, एक्स सेंटीमीटर होगी, हाँ सेंटीमीटर में ही चल रहा है सब, ठीक है, तो एक्स सेंटीमीटर, ठीक है। ब्रेथ, ब्रेथ इन्होंने वाई ली होगी, देखो विथ, विथ मतलब ब्रेथ, ये वाई दी है, ठीक है सर, ये वाई दी है, ठीक है, डन सर। जो चीज इन्होंने दी है वो अपन लेट नहीं करेंगे, लेट करने की जरूरत नहीं है, उन्होंने दी है तो let the length of the rectangle be x, ये सब लिखने की जरूरत ही नहीं है, वो दिया है हमें, ठीक है सर। तो अपन क्या लिखेंगे, ये चीज अपन को दी गई है, ठीक है। तो सर जी यहां पर हमें सबसे पहला काम जो करना है वो ये है कि हमें गिवन लिखना है, ठीक है, गिवन लिखा, ठीक है सर, दो डॉट लगाए। हाँ भाई, length of a rectangle is L E N G T H, length of a rectangle क्या दिया हुआ है sir ji, length of a rectangle दिया हुआ है एक्स सेंटीमीटर, ठीक है, एक्स सेंटीमीटर, डन। और ब्रेथ यानी विथ, भाई विथ लिखो या ब्रेथ लिखो, मैं तो ब्रेथ लिखूंगा। ब्रेथ ऑफ अ रेक्टेंगल क्या दिया है, ब्रेथ ऑफ अ रेक्टेंगल हमें वाई दिया गया है, ठीक है, is equal to y centimetre, ठीक है, डन, कोई दिक्कत नहीं है। अब आगे बढ़ते हैं।
The length of a rectangle is decreasing. ओ भाई साहब अलग क्वेश्चन आ गया, अलग क्वेश्चन आ गया, डिक्रीजिंग। अब तुम्हें बहुत इंपॉर्टेंट चीज बताऊंगा अभी, ठीक है, ध्यान से सुनना। एग्जाम्पल नंबर फोर इंपॉर्टेंट है, स्टार लगा लो, फाइव स्टार ला के खिला दो भैया इसको, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, डन सर। देखो इन्होंने क्या कहा, इन्होंने कहा कि जो लेंथ है ना वो डिक्रीजिंग रेट में है। देखो rate of change of quantity, ध्यान से सुनना, rate of change of quantity, ये मैंने शॉर्ट फॉर्म में लिख दिया, आरसीक्यू लिख रहा हूं मैं इसको, ठीक है, आरसीक्यू। ध्यान से सुनना बेटा, हमेशा ध्यान से सुनना। Rate of change of quantity जो है ना, rate of change of quantity जो है ना, जब ये डिक्रीजिंग होती है, ध्यान से सुनना बेटा, जब ये डिक्रीजिंग होती है ना तब हमें इसको नेगेटिव में लिखना पड़ता है। तब हमें किसको लिखना पड़ता है, हमें इसको नेगेटिव लिखना पड़ता है, ये नेगेटिव होगी। जब rate of change of quantity decreasing होती है तो हमें बेटा याद रखो, हमें rate of change of quantity को नेगेटिव लेना पड़ता है। ये मैं आपको प्रीवियस बेटा जाके आप rate of change of quantity का जो इंट्रोडक्शन वाला पार्ट है ना वो देख लेना, उसमें समझाया है, चालीस मिनट का वीडियो है, अच्छे से समझाया है आपको, ठीक है। एंड जब rate of change of quantity, जब rate of change of quantity, ध्यान से सुनना जी सर, जब rate of change of quantity increasing हो, ऊपर जाए, इंक्रीज करे कि भैया rate of change of quantity increase कर रही है, तो समझ जाना उस कंडीशन में हमें rate of change of quantity को पॉजिटिव लेना है। बात समझ में आ रही है? यस सर। बात समझ में आ रही है? यस सर, ठीक है, डन। तो ये चीज हो गई। अब सुनते जाना जी सर। बेटा यहां पर जो लेंथ है ना उसका रेट डिक्रीजिंग है, मतलब अगर अब देखना ध्यान से सुनना, थ्री सेंटीमीटर पर मिनट लेंथ की बात हो रही है, लेंथ की बात हो रही है, तो ध्यान से सुनना, गिवन क्या है अपन को sir, rate of rate of change of, ध्यान से सुनना बेटा, rate of change of, rate of change of length. सबसे पहले हमें लेंथ का रेट ऑफ चेंज दिया जो कि एक्चुअली डिक्रीजिंग है, ध्यान से सुनो, rate of change of length of a rectangle कितना दिया गया है सर, थ्री सेंटीमीटर पर मिनट। ध्यान से सुनना, थ्री सेंटीमीटर पर मिनट। अब मेरी बात सुनो कान खोलकर, क्या सर? सर यहां इन्होंने कहा कि ये जो रेट है ना लेंथ का वो डिक्रीजिंग है, और डिक्रीजिंग में हम rate of change of quantity को नेगेटिव मानते हैं, तो बेटा हमें यहां पर माइनस लगाना पड़ेगा क्योंकि ये डिक्रीजिंग रेट में है, तो माइनस थ्री सेंटीमीटर पर मिनट आएगा। अच्छा sir, rate of change of length जो है, रेट ऑफ चेंज सर ये तो डी होगा, डी बोले तो डेरिवेटिव डी आएगा, तो डी और लेंथ क्या है एक्स, तो मैंने लिख दिया डी एक्स, ठीक है सर, डी और एक्स, भाई रेट ऑफ चेंज मतलब डेरिवेटिव डी आ गया, किसका लेंथ का, लेंथ एक्स है भाई, किसके रिस्पेक्ट में, D Y D T D P किसके रिस्पेक्ट में, अरे भैया इसको देखो ना, अपॉन मिनट, मिनट का मतलब है टाइम, तो सर ये टाइम के रिस्पेक्ट में दिया गया है हमें माइनस का थ्री सेंटीमीटर पर मिनट।
ये हमें दिया गया है and let us mark this as equation number one. ये इक्वेशन नंबर वन है। बात क्लियर है? हाँ सर बिल्कुल क्लियर है, कोई समस्या नहीं होनी चाहिए। ठीक है सर, ठीक है, क्लियर है? हाँ सर। ऐसे ही बच्चों अगर मैं आपसे कहूँ और क्या दिया, and the width y, breadth जो दी, ब्रेथ या विथ वाई वो इंक्रीजिंग है। ध्यान से सुनो, हमें लेंथ की रेट ऑफ चेंज डिक्रीजिंग दी थी और ब्रेथ की रेट ऑफ चेंज इंक्रीजिंग दी है। ब्रेथ की rate of change of quantity अगर इंक्रीजिंग हो तो वो पॉजिटिव ली जाती है। तो अपन यहां क्या लिखेंगे, अपन लिखेंगे rate of change of, rate of change of, rate of change of width, width बोले तो breadth, rate of change of width क्या दी हुई है सर, ये दी हुई है हमको कितनी बेटा, two centimetre per minute, two centimetre per minute. और सर ये पॉजिटिव दी, ये पॉजिटिव नहीं, ये इंक्रीजिंग दी, और इंक्रीजिंग में बेटा rate of change of quantity को हम पॉजिटिव लेते हैं, तो यहां आप प्लस का सिंबल लगा दोगे, ये भैया प्लस टू ही रहेगा, क्योंकि यहां rate of change of width जो है ना वो इंक्रीजिंग में, इंक्रीजिंग मतलब पॉजिटिव। तो बेटा एक बात बताओ, rate of change of width, तो रेट ऑफ चेंज मतलब डेरिवेटिव डी बाई डी, ठीक है सर। रेट ऑफ चेंज किसका, विथ का, विथ को अपन ने वाई से लिखा हुआ है बेटा, विथ अपन ने देखो वाई से लिखा हुआ है, किसके रिस्पेक्ट में सर, टाइम के रिस्पेक्ट में, कैसे पता चलेगा? अरे क्वांटिटी देख लो ना जो इन्होंने दी है, अपॉन में मिनट है, मिनट बोले तो टाइम, तो डी टी आएगा नीचे, dy upon D T हमें दिया गया है, कितना दिया गया है सर, टू सेंटीमीटर पर मिनट ये दिया गया है, और ये हमने मान लिया सर इक्वेशन नंबर दो, इक्वेशन नंबर टू। बात क्लियर है क्या? हाँ सर बात बिल्कुल क्लियर है। आगे चलते हैं बेटा, मूविंग ऑन टू नेक्स्ट। अब क्या करेंगे सर, ध्यान से सुनना। चलो भाई अब देखते हैं सर, अपन को जो चीजें दी गई थी वो तो अपन ने अच्छे से लिख ली, ठीक है, डन सर। अब आगे बात करते हैं, क्वेश्चन क्या कह रहा है देखो, find the find the rate of change of perimeter and area. मेरी बात सुनो ध्यान से, पैरामीटर होता क्या है sir, perimeter of a rectangle हमें पता है सर, ये होता है two into length plus breadth, है ना, यानी कि पैरामीटर होता है two x plus two y, यहां तो यही होगा क्योंकि लेंथ हमें एक्स दी गई, बात ब्रेथ वाई दी गई, two into L plus B, L यानी लेंथ एक्स है, बी यानी ब्रेथ वाई है, ये दी गई है सर, ठीक है। अच्छा एरिया की अगर बात करें तो एरिया क्या होगा सर, सर एरिया होता है लेंथ इंटू ब्रेथ यानी एक्स इंटू वाई। अच्छा ये आंसर नहीं है, आंसर नहीं है, ये तो मैंने सिर्फ एक्सप्रेशंस लिखे हैं। चलो सर आंसर देखते हैं, ध्यान से सुनना जी सर। यहां आते हैं, सबसे पहला हमें निकालना है रेट ऑफ चेंज ऑफ, हमें निकालना है rate of change of perimeter, rate of change, ठीक है sir, rate of change of perimeter, ठीक है सर।
ठीक है, डन। तो rate of change of perimeter निकालने के लिए हम क्या करेंगे सर, ध्यान से सुनना, is equal to question mark. तो पहले तो हमें पैरामीटर को पी लेट करना पड़ेगा। हम लेट कर लेते हैं, let P be the perimeter of a, P be the perimeter of a, P be the perimeter, ठीक है सर, काहे का पैरामीटर भैया, रेक्टेंगल का, let P be the perimeter of rectangle, ठीक है। अब पैरामीटर का फॉर्मूला क्या होगा सर, हमें पता है P is equal to, P is equal to two into length x दी है plus breadth, two into L plus B, जो कि हो जाएगा two x plus two y. अब हमें रेट ऑफ चेंज निकालना है किसके रिस्पेक्ट में, देखो ना रेट ऑफ चेंज हमें किसके रिस्पेक्ट में दिया गया है, टाइम के रिस्पेक्ट में, टाइम सब टाइम के रिस्पेक्ट में चल रहा है, हमें बोला ही नहीं गया किसके रिस्पेक्ट में, तो हम भी टाइम के ही रिस्पेक्ट में काम कर देंगे सर। तो हम शुरू करेंगे बेटा सर, क्या हमें पी, ध्यान से सुनना, हमें निकालना क्या है, rate of change of perimeter, यानी हमें D P by D T निकालना है, ये निकालना है विद रिस्पेक्ट टू टाइम, ये निकालना है हमें। और पी हमको दिया गया है is equal to two x plus two y. अब ये कैसे हम निकालेंगे, कुछ नहीं, डिफरेंशिएट करो, differentiating with respect to time t, t के रिस्पेक्ट में ही निकालेंगे बेटा, क्योंकि अपॉन में मिनट लिखा है सब में। पी के पहले लग जाएगा डी बाई डी टी, ठीक है सर, और बच्चा यहां भी लग जाएगा डी बाई डी टी, ध्यान से सुनना जी सर। फिर अपन ने यहां पी लिख दिया, ये पी के पीछे लग गया डी बाई डी टी, और इस पूरे two x plus two y के पीछे भी डी बाई डी टी लग गया। डन। अब ये डी बाई डी टी दोनों में बट जाएगा बेटा, कैसे sir, d by d t of two x फिर प्लस है d by d t of two y, d by d t of two y. इतनी बात क्लियर है? हाँ सर। बेटा टू कोएफिशिएंट पीछे आ जाएगा, तो two into d by d t of x, ठीक है, प्लस टू फिर से पीछे आ जाएगा, two d by d t of y. अब देखना ध्यान से सुनना बेटा, इसकी वैल्यू तो हमें ऑलरेडी पता है यार, इसकी वैल्यू तो हमें ऑलरेडी पता है यार। देखो dx अपॉन dt क्या है, देखो ये सब चीजें लिख के बैठा हूं मैं, dx upon dt minus three है, तो हम कहेंगे फ्रॉम इक्वेशन वन एंड टू, इसको आगे कंटिन्यू ऊपर कर देते हैं इसको, ठीक है, from equation one and two we can say that हमने ऑलरेडी चीजें क्यों लिख के बैठे हम, इसीलिए बेटा ताकि चीजें हमें क्लियर रहें। तो इक्वेशन वन क्या है बेटा, इक्वेशन वन है dx अपॉन dt कितना है बेटा, dx अपॉन dt है माइनस थ्री सेंटीमीटर पर मिनट, हाँ माइनस थ्री सेंटीमीटर पर मिनट, ठीक है सर। और इक्वेशन नंबर टू क्या है सर, इक्वेशन नंबर टू है d y by d t, ये कितना है सर, ये है हमारा टू सेंटीमीटर प्लस का टू सेंटीमीटर पर मिनट। ये दोनों बेटा अपन कहां, ये दोनों अपन इन इक्वेशन में इसमें पुट कर देंगे। डन, यस सर। तो क्या आएगा बेटा, dp by D T, यानी पैरामीटर का डिफरेंशिएशन कर दिया dp by d t respect to time, तो ये आ जाएगा टू इंटू टू इंटू बेटा ये dx by d t, dx by d t minus three है, माइनस थ्री लिखा, plus टू इंटू बेटा d y by d t, d y by d t two है तो टू लिखा, ठीक है सर। सॉल्व करेंगे तो ये आएगा बेटा टू थ्री जा सिक्स माइनस का सिक्स प्लस टू टू जा फोर यानी कि माइनस टू, ये आया माइनस टू। बेटा ये d p by d t आया, d p by d t. अब जो पैरामीटर होता है उसकी यूनिट होती है सेंटीमीटर, सेंटीमीटर स्क्वायर नहीं होगी क्योंकि सब सेंटीमीटर में चल रहा है। तो पैरामीटर की यूनिट हमने लिख दी सेंटीमीटर, पैरामीटर की यूनिट सेंटीमीटर और टाइम की यूनिट बेटा सेकंड नहीं मिनट, यहाँ मिनट चल रही है, ठीक है मिनट। तो बेटा ये हमारा आंसर हो गया। अब समझना बात को, हमें वैसे निकालना क्या था, हमें वैसे अगर आप ढंग से देखो तो हमें निकालना क्या था, हमें ये निकालना था सर, ठीक है, डीपी बाई डी टी निकालना था, ठीक है सर। तो हमने डीपी बाई डी टी निकाल लिया, लेकिन इन्होंने कहा x is equal to ten, y is equal to six. ध्यान से सुनो, x is equal to ten, y is equal to six, ध्यान से सुनो बेटा, इंपॉर्टेंट है। क्या, dp बाई dt निकालो at, at x is equal to ten and y is equal to बेटा कितना दिया है, y is equal to how much, y is equal to six centimetre, ठीक है। तो यार इसके अंदर हमें x और y तो है ही नहीं है, आंसर तो माइनस टू ही रहेगा, तो आंसर आपका माइनस टू सेंटीमीटर पर मिनट ही रहेगा, क्योंकि इसके अंदर x और y आया ही नहीं है। अगर x और y आया होता तो हम इनकी वैल्यूज रख देते, यही हमारा आंसर है। ये हो गया बेटा पैरामीटर वाला, किसका सर, पैरामीटर वाला हो गया, ठीक है सर। अब अपन करेंगे बेटा एरिया वाला, क्या करेंगे सर जी, एरिया वाला। तो अपन इसको करते हैं साइड में शिफ्ट, और सर इसको छोटा तो कर दिया अपन ने, इसको भी थोड़ा छोटा करो और वहां फिक्स कर दो इसको, ठीक है भैया। इसको छोटा करके अपन ने यहां फिक्स कर दिया, ठीक है, डन सर। चलो दोस्त, तो ये अपना कंप्लीट हो गया। आगे चलते हैं अब अपन सेकंड पार्ट पे। सेकंड पार्ट है बेटा rate of change of area. अब सेकंड निकालना है हमें rate of change of area, rate of change of area with respect to time चल रहा है, ध्यान रखना। Rate of change of area, जैसे यहां पैरामीटर है, यहां एरिया निकालना था, ठीक है, किसका सर, रेक्टेंगल का। अच्छा, is equal to question mark. अच्छा, एरिया को अपन लेट कर लेते हैं, let the area be represented by A, let A be the area, let A be the area of rectangle, the area of rectangle, ठीक है, let A be the area of rectangle, ठीक है, डन डन है, बिल्कुल डन है। आगे सुनते जाना जी सर। अब एरिया है क्या सर, सबसे पहले तो ये बताओ एरिया है क्या सर। तो एरिया जो है रेक्टेंगल का, एरिया इज इक्वल टू होता है length into breadth, into breadth, breadth लिख दो या विड्थ लिख दो, बात तो बराबर ही है, ब्रेथ और विड्थ एक ही चीज होती है, ठीक है। तो एरिया यानी ए जो आया वो क्या आया सर, लेंथ एक्स है, ब्रेथ वाई है, एक्स इंटू वाई, ये आया एरिया, ठीक है। अपन को निकालना क्या है, rate of change of area. अगर अपन ढंग से सोचें तो rate of change of area, rate का मतलब होता है डी, है ना, डी बाई डी। सर सबसे पहले तो डेरिवेटिव लगा देंगे रेट ऑफ चेंज सुन के, भाई किसका, एरिया का, तो एरिया को ए कैपिटल ए पी ऊपर रखेंगे और टाइम के हिसाब से बात हो रही है तो टी। तो ये निकालना है सर हमें, किस पे निकालना है बेटा, ये निकालना है at x is equal to ten, at x is equal to ten centimetre and y is equal to six centimetre, ये इस पे हमें निकालना है, ठीक है। देखो यहां पर भी निकाला था मैंने at x is equal to ten, y is equal to six centimetre. चलो सर निकालते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है, आराम से निकल जाएगा, ठीक है। चलो तो d अगर मुझे यहां लगाना है तो डिफरेंशिएशन करना पड़ेगा, तो मैंने लिखा differentiating with respect to time t, t के रिस्पेक्ट में करेंगे क्योंकि अपॉन dt है भैया, ठीक है। तो हमने क्या करा, हमने यहां डी ए के पीछे लगा दिया डी, सॉरी ए के पीछे लगा दिया d बाई डी टी, और सर यहां भी लगा दिया d by D T. Done है, बिल्कुल डन है सर। आगे चलते हैं, ये ए है सर तो यहां ए लिख दिया, ये एक्स वाई है तो यहां एक्स वाई लिख दिया। अब थोड़ा ध्यान से सुनो बेटा, ये जो डिफरेंशिएशन हो रहा है ना, ये दो फंक्शंस अलग अलग हैं, एक्स और वाई, और दोनों मल्टीप्लाई में है। प्रोडक्ट ऑफ टू फंक्शंस पे जब डिफरेंशिएशन लगता है तो प्रोडक्ट रूल लगाते हैं हम, भूलना मत। तो सर मैं इधर सॉल्व करके दिखा रहा हूं बच्चा यहां आपको कि d by d t of x into y क्या हो सकता है, d by d t of x into y क्या होगा सर, ये अच्छे से देखो बेटा, यहां सॉल्व करके दिखा रहा हूं। ये होगा बेटा पहला फंक्शन x है, दूसरा फंक्शन y है, तो x को रखो बाहर, d by d t of y, y का होगा, फिर बीच में प्लस लगाओ। अब x को यहां और y को यहां, प्रोडक्ट रूल आपने सीखा है बेटा, अब भूल गए हो तो मैं क्या करूं फिर, d by D T ऐसे रख के अब x यहां, होता क्या है कि x और y के बीच में d by D T डाल दो, d by D T हो गया x और y के बीच में, फिर प्लस लगा के y इधर लिख दो, x इधर लिख दो, y d by D T of x, ठीक है सर, डन है, बिल्कुल डन है। चलो सॉल्व करते हैं। तो बेटा यहां पर ये जो पोर्शन है इसकी वैल्यू हमें ऑलरेडी पता है, ये जो पोर्शन है इसकी वैल्यू हमें ऑलरेडी पता है। इस portion dy upon D T, देखो dy upon D T की वैल्यू टू है, तो हमने क्या लिखा यहां x इंटू टू लिख दिया sir, x into two plus y into बेटा d x by d t, d x by d t equation one में माइनस थ्री है तो यहां माइनस थ्री लिख दिया हमने। डन है, बिल्कुल डन है। और ये इक्वेशन वन एंड टू की मदद से आए हैं, तो ये बेसिकली हो गया बेटा two x minus three y, ठीक है, two x minus three y हो गया। इसको अपन ने उठाया और इसको उठा के अपन ने यहां नीचे रख दिया इसके कि सर ये हो गया हमारा आंसर, ठीक है। तो ये क्या आया बेटा, d A by d t, d A by d t is equal to, तो ये आया d A by d t, लेकिन आंसर नहीं आया ये अभी, ये मत सोचना कि आंसर आ गया, ठीक है। तो अपन क्या लिखेंगे बेटा, therefore d A by d t is equal to we have two, two x minus three y, two x minus three y, एक बार नोट कर लूं, <clears throat> D Y by D T, ये टू हो गया, टू एक्स प्लस थ्री, सही है, कोई दिक्कत नहीं है। अब हमारा आंसर जो हमारा क्वेश्चन था वो D A by D T नहीं था, D A by D T हमें निकालना था at x is equal to इतना, y is equal to इतना, तो ये भी कर देंगे बेटा कैलकुलेशन। तो हम लिखेंगे D A by D T, ढंग से देखो बेटा, D A by D T, ये ब्रैकेट लगाएंगे सर, x कितना बेटा, x ten centimetre and y कितना बेटा, y हमें सिक्स सेंटीमीटर दिया है, तो हम इसको सॉल्व कैसे करेंगे दोस्त, आराम से सॉल्व कर लेंगे sir, is equal to two into x, x ten दिया बेटा तो two into ten minus three into y, three six, y six दिया तो three into six, three six eighteen, sir ये आ जाएगा हमारा twenty minus eighteen, so your answer will be two. Answer two आया, पर टू क्या बेटा, टू आएगा एरिया अपॉन टाइम, तो एरिया की यूनिट क्या होगी, सेंटीमीटर स्क्वायर, जी sir centimetre square upon time, यहां मिनट चल रहा है बेटा, सेकंड नहीं चल रहा है, यहां मिनट चल रहा है, ध्यान से सुन लो, ठीक है। सो ये चीज हमारा आंसर में आ जाएगा, this is our final answer. इसको थोड़ा ऊपर कर देते हैं अपन, ठीक है, इसको अपन ने ऊपर शिफ्ट कर दिया सर, दिस इज गॉन, और इसको अपन ने नीचे अकोमोडेट कर दिया। लो भाई ये हमारा पूरा कंप्लीट हो गया फाइनली, दिस इज डन। तो ये हमारा आंसर हो गया एक, और बेटा जी ये हमारा आंसर हो गया एक दूसरा, ठीक है। जल्दी से देखो, बहुत इजी है, एक माइनस टू आया, एक प्लस टू आया, ठीक है, एक माइनस टू आया और बेटा एक प्लस टू आ गया, डन है। जल्दी से देख लो, फिर अपन क्वेश्चन नंबर या एग्जाम्पल नंबर फाइव पे चलते हैं। फाइव पे देखें क्या है अपन, अपन का एग्जाम्पल नंबर फाइव। चलो भाई एग्जाम्पल नंबर फाइव की ओर चला जाए, <clears throat> इसको इरेज करो, ये है एग्जाम्पल नंबर फाइव। तो sir the total cost C X in rupees associated with the production of X unit of an item is given by this. अब मेरी बात सुनना ध्यान से, ठीक है। ये जो है ना, इसको बोला जाता है कॉस्ट फंक्शन। क्या बोला जाता है बेटा इसको? इसको बोला जाता है कॉस्ट फंक्शन। ध्यान से सुनो, मैं लिख देता हूं, ये है सर जी अपना कॉस्ट फंक्शन, ठीक है। सब अभी आपको सिर्फ बेसिक समझाऊंगा दो तीन मिनट तो, ठीक है। कॉस्ट फंक्शन, ठीक है सर, ठीक है, डन है। हाँ सर बिल्कुल सही बात है। सी एक्स क्या है? Cost function. ऐसी मार्जिनल कॉस्ट को एम एक्स बोला जाएगा, एम बोल दूंगा या एम एक्स, कभी कभी आपको एम और ब्रैकेट में एक्स मिल जाएगा, तो ये समझ जाना ये क्या है, ये मार्जिनल कॉस्ट फंक्शन है। क्या है बेटा? मार्जिनल, मार्जिनल कॉस्ट फंक्शन, ठीक है, डन। अब ये होता क्या है, अभी मैं इसको इरेज करूंगा, अब ये होता क्या है इसकी बात कर लेते हैं। तो सर जी सिंपल सी बात है, ध्यान से सुनना बेटा। जी सर देखो सर जी, यहां कॉस्ट फंक्शन का मतलब क्या होता है। देखो जैसे मान के चलो मैं एक, एक फैक्ट्री, मेरी एक फैक्ट्री है, मैं पेंसिल बनाता हूं उस फैक्ट्री में, ठीक है, पेंसिल बनाने का काम है। अब मैंने क्या करा, एक पेंसिल बनाने के लिए मैं वुड लेकर आया, एक पेंसिल बनाने के लिए मैंने क्या करा सर, वुड बनती है ना, एक पेंसिल बनाने के लिए क्या क्या चाहिए भैया अपन को, सर वुड चाहिए, ठीक है, ठीक है, प्लस उसके अंदर जो लेड, लेड डलती है, लीड होती है ग्रेफाइट की, वो लीड डलती है सर, ठीक है। फिर उसके बाद हमें पैकिंग चाहिए, तो पैकिंग के लिए भैया क्या चाहिए, कार्डबोर्ड चाहिए कि पैकिंग करनी पड़ेगी, ठीक है सर, डन। तो ये सारी चीजें और भी चीजें लगी मेरी, काफी काफी चीजें मैंने इन्वेस्ट करी, तो मेरा पैसा लगा होगा, सही बात है सर। तो अब जो पैसा लगाता है ना मैन्युफैक्चरर, जो भी चीजें बनाता है, माल बनाता है ना, जो पैसा लगाता है, जो इन्वेस्ट करता है, उस चीज को, उस चीज को बोलते हैं मार्जिनल, सॉरी कॉस्ट वैल्यू या कॉस्ट फंक्शन, ठीक है। ध्यान से सुनना बेटा, कॉस्ट फंक्शन क्या है, कॉस्ट फंक्शन है, cost function is investment. Basically किसी चीज को बनाने के लिए, मैन्युफैक्चर के लिए, मैन्युफैक्चरिंग के लिए जो इन्वेस्टमेंट लगता है, इन्वेस्टमेंट, ठीक है, ओके। तो इन्होंने ये कहा कि अगर, ध्यान से सुनना, अगर कॉस्ट फंक्शन ये है, कॉस्ट फंक्शन ये है, इसमें x दिख रहा है आपको? हाँ सर। अगर मैं x1 लिख दूं, x क्या है सर, x है नंबर ऑफ आइटम, कोई चीज बनाता होगा वो, ठीक है, प्रोडक्शन ऑफ x यूनिट्स, मान के चलो ये शर्ट्स बनाते हैं, ठीक है, शर्ट्स बनाने का काम है इनका। अगर एक शर्ट बनाए, x की जगह एक आ जाए, एक, तो यहां पर भी वन रखेंगे, यहां पर भी, यहां पर भी, और सॉल्व कर देंगे, पता चल जाएगा वो शर्ट कितने की पड़ेगी। चलो दो शर्ट बनाता हूं अगर टू यूनिट्स, तो x की जगह टू आ जाएगा, टू यहां रखो, टू यहां रखो, टू यहां रखो, टू यहां रखो, सॉल्व कर दो, टू यूनिट्स का कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन पता चल जाएगा, है ना। Cost function is cost of production, investment तो नहीं कहेंगे, is cost of production, cost of production कि भैया पैसा, वो पैसा जो प्रोड्यूस, किसी चीज को प्रोड्यूस करने में लगा, ठीक है। प्रोडक्शन की स्पेलिंग आप पूरी लिख लेना, ओके। अब वो बोल रहे हैं find the marginal cost when three units are produced, whereby marginal cost we mean. अब मार्जिनल कॉस्ट की यहां पर इन्होंने डेफिनेशन दी है, ठीक है, मार्जिनल कॉस्ट की इन्होंने डेफिनेशन दी है कि marginal cost is actually rate of change of total cost at the level of input. कुछ नहीं होता है, मार्जिनल कॉस्ट के बारे में आपको बता देता हूं sir. Marginal cost is nothing, आपको बस दो चीजें याद रखनी है। एक तो क्वेश्चन फिफ्थ में आया मार्जिनल कॉस्ट, एक और आएगा क्वेश्चन सिक्स्थ में, आपको एक और एक अलग वर्ड देखने को मिलेगा। तो सर मार्जिनल कॉस्ट का मतलब क्या होता है? मार्जिनल कॉस्ट का मतलब होता है rate of change of cost function, rate of change of क्या sir, rate of change of, rate of change of cost function या cost of production, cost of production, ये मतलब होता है बेटा मार्जिनल का, ठीक है। समझ में आ गई बात? यस सर। तो अब हमें करना क्या है, मैं इसको पहले इरेज कर दूं, पहले चलो लिख लेते हैं, पहले जितना भी गंदगी हो रही है पहले वो लिख लेते हैं। देखो इन्होंने कहा थ्री यूनिट्स बनानी है, ठीक है, तीन यूनिट्स बनानी है। अब वो कह रहे हैं आप मार्जिनल कॉस्ट निकालो, तो सिंपल सी बात है भाई, rate of change, rate of change के मायने क्या होते हैं? रेट ऑफ चेंज का मतलब होता है डी बाई डी, यानी डेरिवेटिव, ठीक है, डी बाई डी। भैया काहे का? Of cost of production. Cost of production क्या है सर? कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन है सी एक्स, यानी cost, cost function C x, तो यहां लिख दिया सर हमने सी एक्स का हमें d बाई डी एक्स निकालना है। लेकिन उन्होंने कहा थ्री यूनिट्स पे, तो बेटा d by d x of C x हमें किस पे निकालना है, जब x is equal to three units हो, ये हमें निकालना है। This is our question, ये हम निकालेंगे और इसको निकालने के लिए हमें प्रॉपरली पूरी चीजें सॉल्व करनी पड़ेंगी और फिर जाके बेटा अपन आगे का काम कर पाएंगे, ठीक है। तो मैं इसको इरेज करता हूं, फिर अपन इसको तसल्ली से करने की कोशिश करते हैं। आप रीड करो इसको। तो देखो इस क्वेश्चन में अपन सीधा सॉल्यूशन पे चलते हैं, आपको कॉन्सेप्ट तो मैंने समझा ही दिया, तो अब सीधा अपन सॉल्यूशन देखेंगे, ठीक है। देखो यहां पर अपन को सी एक्स यानी कि कॉस्ट फंक्शन दिया गया है, ठीक है। कलर चेंज कर लो यार जीशान। देखो ये कॉस्ट फंक्शन दिया, तुम चाहो तो सी एक्स को एफ एक्स भी या वाई भी लिख सकते हो, अगर तुम चाहो तो वाई भी लिख सकते हो इफ यू वांट, नहीं चाहते हो तो कोई दिक्कत नहीं है। तो मेन चीज है यहाँ मार्जिनल कॉस्ट निकालना है। सर मार्जिनल कॉस्ट का फॉर्मूला क्या है? मार्जिनल कॉस्ट का फॉर्मूला है भैया कि आपका जो प्रोडक्शन कॉस्ट है या सी एक्स है उसको डिफरेंशिएट कर दो। तो भैया डी बाई डी एक्स, ठीक है sir, d by d x किसको करना है सर? सी एक्स का, खत्म। सी एक्स का डिफरेंशिएशन कर दो, यही है अपना मार्जिनल कॉस्ट। इतना काम करना है आपको, कितना सर? इतना काम करना है, ठीक है सर, अभी कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। इतना काम करके इनको दे देते हैं कि भैया आपका मार्जिनल कॉस्ट क्या आया। तो सर जी यहां पर अपन ने लिखा डी बाई डी एक्स, ठीक है sir, d by d x, okay, bracket sir zero point zero point zero zero five x cube, zero zero five x cube, okay sir जी। फिर आएगा minus zero point zero two, minus zero point zero two, zero two है, हाँ जीरो टू है, minus zero point zero two x square, ठीक है सर। फिर आएगा बेटा प्लस का थर्टी एक्स, ठीक है सर जी। फिर आएगा प्लस का फाइव थाउजेंड, ऊपर कर दें जरा, हाँ अभी ठीक है, प्लस का फाइव थाउजेंड और ये बंद कर दिया, ठीक है, डन सर। चलो शुरू करते हैं। तो इतना तो अपन ने कर दिया सर जी, ठीक है, इसको नीचे कर दो यार जरा, ठीक। अब अपन डी बाई डी एक्स कैसे निकालते हैं सर? सिंपल सी बात है, अगर बहुत सारे टर्म्स हो, जैसे एक टर्म है, ये पूरा एक टर्म है, ठीक है, ये दूसरा टर्म है माइनस लगाने के बाद, ये तीसरा टर्म है प्लस लगाने के बाद, ये चौथा टर्म है, ठीक है। तो अपन क्या करते हैं, डी बाई डी एक्स बांट देते हैं, d by d x distribute कर देते हैं। तो भैया डिस्ट्रीब्यूट करो, डी बाई डी एक्स किसका सर? पहले तो डी बाई डी एक्स निकालो सर, zero point zero zero five, zero point zero zero five x cube, ठीक है सर, माइनस लगाओ, फिर डी बाई डी एक्स इसका निकालो सर, लिखो जरा d by d x of, d by d x of zero point zero two x square, फिर प्लस लगाओ, फिर डी बाई डी एक्स बेटा थर्टी एक्स का निकालो, डी बाई डी एक्स किसका सर? थर्टी एक्स का, आराम से लिख रहा हूं। फिर प्लस लगा के d by d x five thousand का निकालो, d by d x of फाइव थाउज़ेंड। अब मैं तुमको एक बात बताऊँ, मैं ये वैसे लिख नहीं रहा था, एक बात ध्यान रखना, d by d x of a constant number is zero, तो ये पूरा का पूरा क्या हो गया सर, ये पूरा जीरो हो गया, ये पूरा जीरो है। D by d x of a constant number five thousand क्या एक कांस्टेंट नंबर है, जीरो होगा, तो इसको हटा देते हैं अपन, ठीक है। मैं इसको नहीं लिख रहा हूं, अब क्यों नहीं लिख रहा हूं ये रीजन मैंने तुमको बता दिया, वो जीरो हो गया, ठीक है, प्लस जीरो, इसके आगे प्लस जीरो आएगा। चलो सर सॉल्व करते हैं। तो बच्चा अब देखना यहां पर 0.005 जो है ना वो एक्स क्यूब के साथ मल्टीप्लाई में है, कोएफिशिएंट है ये, इसको ऐसा मान लो तुम कि ये मान के चलो 2x cube है, तो 2 क्या होता है सर, 2 कोएफिशिएंट होता, जब इसके पीछे d by D x लगा देते हैं अपन तो 2 जंप करके यहां आ जाता है, यही करता ना, हाँ सर। तो सेम केस बेटा यहां होगा सर, 0.005 पीछे आ जाएगा d by D x से डर के, 0.005 पीछे आ गया, और सर जी फिर d by D x आएगा किसका, d by d x of d by d x of x cube. Done है, बिल्कुल डन है सर, कोई दिक्कत, नो दिक्कत सर, नो समस्या, ठीक है सर जी। फिर आएगा बेटा, फिर अपन लगाएंगे प्लस, प्लस लगा दी, प्लस नहीं है माइनस है सर, ठीक है, माइनस लगा दिया। सेम यहां पर 0.002 d by d x के पीछे आ जाएगा, 0.00 नहीं 0.02 d by d x के पीछे आ गया, फिर d by d x of x square, d by d x किसका बेटा, एक्स स्क्वायर का। डन, बिल्कुल डन सर। फिर आगे देखते हैं, कहां चला गया यार, हाँ फिर आगे आएगा प्लस, सेम बेटा इसके साथ होगा 30 के साथ, 30 भी पीछे आ जाएगा, 30 पीछे आ गया, d by d x of x है ना, d by d x of x, d by d x of x of x. Sir शुरू करते हैं, चलो शुरू करते हैं भैया। तो यहां d by d x of x cube क्या आएगा, ये आएगा थ्री एक्स स्क्वायर। कैसे आएगा तुम्हें पता है, ठीक है। तो यहां लिखा बेटा अपन ने zero point zero zero five into three x square, three x square आया। कैसे आएगा मुझे आप कमेंट बॉक्स में बताना। फिर x का भी करेंगे बेटा, x का करेंगे तो d by d x of x, अभी तो क्यूब का करा, d by d x of x, तो ये कट जाएगा, ठीक है, ये कट जाएगा, अपना वन आ जाएगा, तो ये थ्री एक्स स्क्वायर ही रहेगा। Minus zero point zero two, zero point zero two d x square, इसका क्या आएगा, इसका आएगा टू एक्स, क्या आएगा बेटा टू एक्स, तो यहां लिखते हैं इंटू टू एक्स, और फिर ये एक्स स्क्वायर का किया स्क्वायर का, फिर d by d x का करेंगे, d by d x of x, d by d x of x only, तो ये कट जाएगा, d x by d x cut जाएगा, अपना टू एक्स ही आएगा। फिर प्लस लिखेंगे बेटा, d x by d x cut जाएगा, ये थर्टी आएगा, ठीक है, ये थर्टी आएगा, ठीक है सर। नेक्स्ट हमारे पास ये आ गया, क्या आ गया सर, मार्जिनल कॉस्ट। <clears throat> हमारे पास मार्जिनल कॉस्ट आ गई, मार्जिनल कॉस्ट बेटा स्पीड बढ़ा लेना, अगर आपको स्लो लग रहा हो तो आप स्पीड बढ़ा लेना, ठीक है। मार्जिनल कॉस्ट कितनी आई बेटा, मार्जिनल कॉस्ट आई रुपीज में, तो रुपया लिखते हैं सर रुपीज, ठीक है, ब्रैकेट 0.005 का 3 से मल्टीप्लाई करेंगे 0.015, 0.015, एक्स स्क्वायर, ठीक है sir, minus zero point zero four, zero point zero four x, two का मल्टीप्लाई इसमें हो जाएगा प्लस थर्टी। सर जी ये आया हमारा marginal cost. And the second thing is marginal cost तो चलो आ गया, इस ये आंसर नहीं है अभी अपना, ध्यान से सुनो बेटा, ये आंसर नहीं है। अगर आप सोच रहे हो कि ये हमारा आंसर है तो ये आंसर नहीं है अभी। अभी उन्होंने ये कहा find the marginal cost when three units are produced. सुनो भैया, मार्जिनल कॉस्ट आपको निकालना है। मार्जिनल कॉस्ट कब? जब तीन यूनिट्स प्रोड्यूस हो। अच्छा, नंबर ऑफ यूनिट्स बेटा एक्स को बोला जा रहा है, तो अपन कहेंगे marginal cost when x is equal to three, when x is equal to बच्चा थ्री, तो क्या होगा बेटा, ये होगा सर हमारा, यहां पर बस एक्स रखना है, rupees zero point zero one five into x square, मतलब बेटा थ्री स्क्वायर है ना, थ्री रखो एक्स की जगह, minus zero point zero four, zero point zero four into x मतलब इंटू थ्री प्लस थर्टी, तो प्लस थर्टी लिखा, ब्रैकेट लगा दिया। आओ बच्चों सॉल्व करते हैं। थ्री थ्री जा नाइन, फिफ्टी नाइन जा वन थर्टी फाइव, तो बेटा ये आएगा जीरो पॉइंट वन थ्री फाइव, ठीक है। इसको सॉल्व करना, नाइन, ये नाइन आ जाएगा, जीरो पॉइंट जीरो वन फाइव का नाइन से मल्टीप्लाई करोगे, नाइन फाइव जा फोर्टी फाइव, फोर कैरी नाइन वन जा नाइन, और बिल्कुल सही है, कोई दिक्कत नहीं है। माइनस फोर थ्री जा twelve, zero point one two plus thirty, done, बिल्कुल डन सर। चलो और कर देते हैं, तो ये हो जाएगा zero one five, zero one, हाँ यार सही तो है, फाइव में से जीरो गया five, zero one five, zero one five, zero point zero one five आ गया और प्लस का थर्टी, तो बेटा आंसर क्या आएगा, आंसर आएगा thirty point zero one five rupees. ये आंसर है बेटा हमारा फाइनल जो क्वेश्चन में पूछा गया था, thirty point zero one five rupees is our answer, ठीक है। तो जल्दी से देख लो बेटा, लास्ट एग्जाम्पल नंबर सिक्स और करेंगे और फिर इसको पीछे छोड़ के अपन एक्सरसाइज पे बढ़ जाएंगे, ठीक है। डन हो तो भैया जल्दी से मुझे चैट बॉक्स में बता देना, क्योंकि आपके फीडबैक्स बहुत जरूरी हैं। डन, यस सर। अब एनसीईआरटी में जैसे इन्होंने आंसर राउंड ऑफ करके दे दिया 0.02, तो आप भी लिख सकते हो, यहां पर भी छोड़ दोगे तो कोई मसला नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। जैसे देखो 0.02 लिख दिया इनने, इसको 015 को 02 लिख दिया, तो आप भी लिख सकते हो 030.02, ये भी हो सकता है आपका आंसर, कोई दिक्कत नहीं है। This can also be your answer, क्योंकि भाई वन फाइव को राउंड ऑफ करोगे टू जीरो आ जाएगा, ठीक है, डन। तो चलो भैया एग्जाम्पल नंबर सिक्स देखते हैं। यहां भी एक अलग सा आपको एक शब्द देखने को मिलेगा विच इज मार्जिनल रेवेन्यू. यहां आपको एक मार्जिनल रेवेन्यू नाम का शब्द देखने को मिलेगा। समझ रहे हो? नहीं समझ रहे हो? अभी बताता हूं, सुनना ध्यान से सुनना बेटा। जी sir, the total revenue in rupees received from sales of X units of a product is given by this. तो अपन पहले स्टेटमेंट लिखेंगे, क्या? Total revenue टोटल रेवेन्यू, ठीक है, रेवेन्यू जानते हो, कोई चीज मैंने प्रोड्यूस करी, बनाई, प्रोडक्शन किया, उसमें मैंने पैसा लगाया, उसको बेचा, उसको बेच के जो मेरे पास टोटल पैसा आया उसको कहते हैं टोटल रेवेन्यू। उसमें प्रॉफिट भी होता है, सब कुछ होता है उसमें, ठीक है, डन सर। तो टोटल रेवेन्यू बेटा क्या है, total revenue receive from sales, total revenue from sales, ठीक है, सेल्स बेचने पर, ठीक है, क्या क्या बेचने पर, from sales of X units of a product, ठीक है, कोई प्रोडक्ट है ऑफ एक्स यूनिट्स, ठीक है सर जी, कितना है, कितना है सर जी, रुपीज, रुपीज में दिया है, आर एक्स दिया, ठीक है, आर एक्स ये दिया हुआ है, ये भी एक फंक्शन है, जैसे सी एक्स था प्रोडक्शन कॉस्ट, ये ऐसी रेवेन्यू कॉस्ट है, ये रेवेन्यू आया पूरा, R X is equal to three X square, ठीक है sir, plus six third plus thirty X, thirty six X plus five, thirty six X plus five, done है, बिल्कुल डन है सर, आगे देख लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। Next, when x is equal to 5, find the marginal revenue when x is equal to 5 where, देखो अब तुमको दो डिफरेंस बताता हूं, ध्यान से सुनना जी सर, देखो बहुत ध्यान से सुनना। केस नंबर वन, जब आपको जब आपको प्रोडक्शन कॉस्ट दी हो, जिसको हम सी एक्स बोलते हैं, प्रोडक्शन कॉस्ट दी हो और आपसे मार्जिनल कॉस्ट पूछी जाए, मार्जिनल कॉस्ट पूछी जाए, ध्यान से सुनना सर, मार्जिनल कॉस्ट पूछी जाए तो आपको क्या करना है, सी एक्स यानी प्रोडक्शन कॉस्ट का डिफरेंशिएशन कर दो, डेरिवेटिव निकाल लो, d by d x of of C x, बस इतना काम करना है आपको। ये हो गया पहली बात। दूसरी बात, आपको जब ध्यान से सुनना बेटा, जब रेवेन्यू दिया जाए, रेवेन्यू दिया जाए, टोटल रेवेन्यू या सिर्फ रेवेन्यू, जब आपको रेवेन्यू दिया जाए यानी आर एक्स, और इसकी मदद से आपको आपको मार्जिनल रेवेन्यू निकालने को बोला जाए, मार्जिनल रेवेन्यू, ध्यान से सुनना बेटा जी सर, मार्जिनल रेवेन्यू की बात की जाए तो आपको क्या करना है सर, आपको d by d x R X का करना है। डी बाई डी एक्स किसका करना है सर, आपको रेवेन्यू का करना है आर एक्स का। बस इतनी सी बात याद रखो, बात खत्म हो गई, खत्म, कुछ नहीं करना है सर। जब प्रोडक्शन कॉस्ट सी एक्स हो उससे एमसी निकाला जा सकता है, मार्जिनल कॉस्ट निकाला जा सकता है सी एक्स का डिफरेंशिएशन करके। जब आपको रेवेन्यू कॉस्ट दिया हो, टोटल रेवेन्यू दिया हो, इसकी मदद से मार्जिनल रेवेन्यू निकाला जा सकता है डिफरेंशिएशन करके। ये अपने दिमाग में फीड कर लो। ये वाला कॉन्सेप्ट हमने प्रीवियस क्वेश्चन नंबर फाइव में लगाया, ये हम लगाएंगे क्वेश्चन नंबर सिक्स में। कॉमर्स वाले बच्चों के लिए ये शब्द नए नहीं है, उनको पता है इनका क्या मतलब है, ठीक है। तो हमसे पूछ रहे हैं कि भैया मार्जिनल रेवेन्यू निकालो, तो हमें पता है मार्जिनल रेवेन्यू का फॉर्मूला, मार्जिनल revenue is equal to, marginal revenue क्या है भैया, marginal revenue is equal to d by d x differentiation, किसका डिफरेंशिएशन, किसका डेरिवेटिव, किसका सर, टोटल रेवेन्यू का, यानी कि आर एक्स का, d by d x of R x, समझ रहे हो, d by d x of R x, बस। तो चलो सर, तो टोटल मार्जिनल रेवेन्यू निकालना शुरू करते हैं, ठीक है। तो let us write d by d x, ठीक है sir, of R x. R x क्या है बेटा, आर एक्स ये दिया है three x square plus thirty six x plus five, ये है अपना d by d x of R x. अब वही केस यहां पर लगेगा बेटा, डी बाई डी एक्स सब में बढ़ जाएगा, डी बाई डी एक्स सब में बढ़ जाएगा, है ना, क्योंकि प्लस प्लस लगा ना, तो d by d x of three x square, ठीक है sir, plus d by d x of thirty six x, d by d x of thirty six x plus d by d x of five, d by d x of five. अब ये तो जीरो हो जाएगा क्योंकि d by D x जब एक कांस्टेंट नंबर का किया जाता है तो वो जीरो हो जाता है, तो वो तो खत्म हो गया सर, ठीक है, डन। आगे देख लेते हैं सर, यहां पर क्या है, थ्री कोएफिशिएंट है, पीछे आ जाएगा, थ्री पीछे आ जाएगा, d by d x of x square, done, yes sir, plus sir thirty six पीछे आ जाएगा, d by d x of x, है ना, एक्स प्लस ये तो जीरो हो गया, ठीक है, ये पूरा जीरो हो गया, डन सर। अब यहां क्या करेंगे, d by D x से d by d x cut जाएगा, थर्टी सिक्स आया, यहां d by d x of x square ये एक्स आएगा। मैं फिर बता दूं आपको, d by d x of x square जो होगा, यहां से ध्यान से सुनना, पहले स्क्वायर का करेंगे तो ये होता है एन, देखो एक्स की पावर एन याद है आपको, d by d x, d by d x x की पावर एन क्या होता है सर, ये होता है एन एक्स की पावर एन माइनस वन, ये होता है, तो ये एन है, एन एक्स की पावर एन माइनस वन। अब x का होगा d by d x of x, d by d x किसका बेटा, x, ठीक है, तो ये कट जाएगा और ये आ जाएगा टू एक्स की पावर वन यानी टू एक्स, ठीक है। तो ये क्या आएगा बेटा, ये आ गया थ्री इंटू टू एक्स, क्या आ गया, यहां लिख देता हूं मैं थ्री इंटू, ये आ गया टू एक्स, ठीक है, प्लस थर्टी सिक्स, तो बेटा ये कितना आया, six x plus thirty six, खत्म। क्लियर है? हाँ सर क्लियर है। ये मार्जिनल वैल्यू, मार्जिनल रेवेन्यू आ गया, रुपीज में आया और ये ठीक है, पर वो ये कह रहे हैं मार्जिनल रेवेन्यू बताओ जब एक्स यानी यूनिट्स सोल्ड फाइव है, पांच यूनिट्स बिकी, तब आप बताओ क्या होगा, तो तब भी बता देंगे, कोई बड़ी बात नहीं है। तो आओ देख लेते हैं, therefore marginal value, marginal value कब बेटा, marginal value for x is equal to five, यानी number of unit sold is five, ठीक है, for x is equal to five is, is बेटा जो ये रुपीज आया six x प्लस थर्टी सिक्स, हाँ इसमें बेटा x की वैल्यू बस आपको फाइव रखनी है, दैट्स इट. सिक्स फाइव ज़ा थर्टी, थर्टी और थर्टी सिक्सटी, सिक्सटी सिक्स। आंसर कितना आ गया बेटा? सिक्सटी सिक्स, यानी छियासठ रुपए उसका मार्जिनल रेवेन्यू होगा। क्लियर है? हाँ सर क्लियर है। सो दिस इज फिनिश और हमारा ये सेशन यहां हो गया है बेटा जी कंप्लीट। अब हम आपको प्रोवाइड करेंगे दोस्त क्या, एक बात ध्यान रखना, इनको बहुत इंपॉर्टेंस है, मैं फिर याद दिला देता हूं आपको, ये और ये आपको बिल्कुल याद होना चाहिए। कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन जिसको सीएक्स बोलते हैं, ध्यान से सुनो, प्रोडक्शन कॉस्ट सीएक्स की मदद से मार्जिनल कॉस्ट निकाला जा सकता है, मार्जिनल रेवेन्यू नहीं निकाला जा सकता है। प्रोडक्शन कॉस्ट से मार्जिनल कॉस्ट निकालो, प्रोडक्शन कॉस्ट का डिफरेंशिएशन करके। सर रेवेन्यू, टोटल रेवेन्यू से मार्जिनल रेवेन्यू निकाला जा सकता है टोटल रेवेन्यू का डिफरेंशिएशन करके। बस ये दिमाग में सेट करना, ठीक है, डन सर। चलो इसको इरेज करते हैं। दिस इज ऑल फिनिश और यहां पर सेशन हमारा हो गया है फाइनली कंप्लीट। आई होप आपको मजा आया होगा और अच्छा लगा होगा सेशन, सारे क्वेश्चंस आपको बढ़िया तरीके से समझ में आ गए होंगे। अगर सेशन अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर करना, चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब जरूर करना और इस फैमिली का हिस्सा जरूर बन जाना सब्सक्राइब करके। हम Magnet Brains आपको प्रोवाइड कराते हैं hundred percent free of cost high quality education for K twelve यानी किंडरगार्टन से लेकर क्लास ट्वेल्व तक, English medium, CBSE board, all subjects की बढ़िया वाली पढ़ाई। साथ ही साथ हम हिंदी मीडियम वाले बच्चों को भी साथ लेकर चलते हैं। हमारे हिंदी मीडियम के जो स्टूडेंट्स क्लास सिक्स से लेकर क्लास ट्वेल्थ की किसी भी क्लास में पढ़ रहे हो, UP board, MP board, Bihar board, Rajasthan board और दिल्ली बोर्ड में हो, पांच पांच बोर्ड्स हैं जो स्टेट बोर्ड्स, जो अपने बहुत ज्यादा आप कह सकते हो फेमस बोर्ड्स हैं हिंदी मीडियम के, उनको बेटा हम हमारे Magnet Brains Hindi medium YouTube channel पर free of cost education provide कराते हैं, वो भी क्वालिटी वाली। और नोट्स के लिए आप हमारी वेबसाइट और एप्लीकेशन चेकआउट कर सकते हैं। वेबसाइट है W W W dot magnet brains dot com, application Google Play Store से आप इंस्टॉल कर सकते हो। क्लास सिक्स से class twelve English medium and Hindi medium all subjects के नोट्स आप डाउनलोड कर सकते हैं। जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में। Till then happy learning, take care, bye.